तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का Career Definer यूट्यूब चैनल पे और आज के इस धमाकेदार सेशन में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं pipes and cisterns का पूरा चैप्टर, जो कि बेसिक से लेकर एडवांस तक रहेगा। सारे किस्म के सवाल, खासकर जो यहाँ पे लिखा गया है मजेदार सवाल, जो कि आजकल आपको बहुत ज्यादा देखने के लिए मिलते हैं इस एग्जामिनेशन में और खासकर आपके मॉक्स में, जिनको आप सॉल्व करने के लिए बहुत आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, उन सवालों को हम जबरदस्त अप्रोच के साथ आज के इस सेशन में सीखेंगे। जैसे कि आप सभी को पता है कि ये Crash Course में मैंने आपको अल्टीमेट लेवल का कंटेंट प्रोवाइड किया हुआ है, जिस लेवल तक आप कभी सोच भी नहीं सकते उस लेवल तक मैंने आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड किए हैं। और दिल थाम के बैठ जाइए, आप बिल्कुल भी डिसअपॉइंटेड नहीं होंगे, बिकॉज आज का ये pipes and cisterns नए नए क्वेश्चंस के साथ भरा पड़ा है। तो अगर आपके pipes and cisterns का पूरा कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा तो आज भी आप डेफिनेटली उन सवालों में फंसेंगे और वहां से मैं आपको निकालूंगा ताकि आप एग्जामिनेशन के लिए अपने आप को बहुत जबरदस्त तरीके से रेडी कर पाए। अब very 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 good evening to everyone, जितने लोग सेशन को ज्वाइन करें सभी का हार्दिक स्वागत है आज के सेशन में। उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी लोग मस्त होंगे, आपकी तैयारी बहुत ही ज्यादा जबरदस्त तरीके से चल रही होगी। कैसे हैं आप लोग, कैसे चली है तैयारी, एक बार कमेंट करके जरूर से बताएं। सब ऑडिबल विजिबल परफेक्टली है या नहीं। और साथ ही साथ जितने लोग हमारे साथ बने हुए हैं, क्या मैं आप सभी से अनुरोध कर सकता हूं कि इस एफर्ट्स को अप्रिशिएट करने के लिए और मुझे मोटिवेट करने के लिए एक बार, बस एक बार सेशन को लाइक करने के साथ सेशन को शेयर भी कर दें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये सेशन पहुंच पाए और ये एफर्ट्स, ये मेहनत जो हम इन सेशंस के पीछे लगा रहे हैं उसका कुछ ना कुछ रंग निकल के आए। तो very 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 good evening, एक बार सेशन को शेयर कर दिया जाए, लाइक कर दिया जाए, सब बढ़िया। Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, बहुत सही। चलो स्टार्ट करें। सर टेंशन है थोड़ा, अरे टेंशन हम दूर कर देंगे, आप चिंता क्यों कर रहे हो, आप बस चिलपिल लो और आराम से बैठो, बेहतर बेहतर चीज हम देखेंगे, ठीक है। हम्म, चलो आपके बिना कहे कर देते हैं लाइक। चलो स्केल 2 के लिए सफिशिएंट, भाई स्केल 2 क्या जितने भी आने वाले बैंक एग्जामिनेशन है उन सब के लिए सफिशिएंट है, ठीक है, तो बिल्कुल चिंता ना करें। प्रणाम प्रणाम प्रणाम, ठीक है, गुड इवनिंग सर को प्रणाम, प्रणाम मेरी तरफ से आप सभी को। तो ठीक है बच्चे हमारे साथ कनेक्ट हो रहे हैं, धीरे धीरे कनेक्ट हो जाएंगे। एक बार सेशन को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अक्सर क्या होता है pipes and cistern के क्लास में आप देखिएगा बच्चों का अपना मन चलता है, उनको लगता है कि टाइम एंड वर्क इंपॉर्टेंट है, pipes and cistern नहीं। लेकिन आज मैं आपका वो डाउट भी क्लियर कर दूंगा कि pipes and cistern और टाइम एंड वर्क में जो हल्का डिफरेंस आता है वो कहां आता है, जिसके चलते ये थोड़ा लॉजिकल बन जाता है और आपसे क्वेश्चन नहीं बन पाते हैं। तो क्या कुछ रहता है, सब कुछ मैं आपके साथ बारीकी से डिस्कस करूंगा। मेरा नाम कौशिक मोहंती है और मैं आपको Career Definer यूट्यूब चैनल के साथ साथ अनअकैडमी में भी one of the top educators हूं, जहां मैं क्वांट पढ़ाता हूं आप लोगों को। तो यहां और वहां आप दोनों जगह मुझे फॉलो कर सकते हैं। ये मेरा अनअकैडमी का प्रोफाइल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप ऑलरेडी प्लस का सब्सक्राइबर हैं तो आपको कंप्लीट जगरनॉट कोर्स जो मैंने इस साल के सारे बैंक एग्जामिनेशंस के प्री प्लस मेंस को ध्यान में रख के बनाया है, प्लीज कवर कर लीजिएगा।
इसके बाहर आपको क्वांट कुछ भी जानने की जरूरत नहीं, सब कुछ इस कोर्स में आपको मिल जाएगा। और अगर आप मुझसे लाइव पढ़ना चाहते हो तो सक्षम बैच जो कि दोपहर 12 बजे प्रीलिम्स एग्जामिनेशन को टारगेट करता है, वहां मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। और अगर आप मेंस के लिए पढ़ना चाहते हो लाइव मुझसे तो इवनिंग 7 पीएम पे निश्चय कोर्स, वहां पे मैं आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड लाइव पढ़ाता हूं मेंस एग्जामिनेशन को टारगेट करते हुए। तो ये दोनों रनिंग कोर्सेस हैं प्लस पे। अगर आप इनका सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो जब आपको रेफरल कोड की रिक्वायरमेंट हो तो आप इस रेफरल कोड सीडी लाइव से आप अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जिससे आपको आपका मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। और एक ही सब्सक्रिप्शन फी पे करके आप सारे एजुकेटर्स के सारे क्लासेस एक्सेस कर सकते हो। तो जरूर से आ जाइएगा। और भी तगड़े तरीके से वहां पे हम लोग तैयारी कर रहे हैं, क्लासेस बहुत फुल फ्लेज में चल रहे हैं, आने वाले बैंक एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हैं, तो सब्सक्रिप्शन आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा वर्थ इट होगा, इतना मेरा आप सभी से वादा है। तो बस ये क्रेडिट पॉइंट्स हैं, इनको भी रिडीम कर दीजिएगा ताकि जितने मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट के आप लोग हकदार हो आपको मिल सके। ये है हमारा Career Definer App जो कि प्ले स्टोर में अवेलेबल है। इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। जो हमारा Crash Course चल रहा है उन सारे Crash Course के PDF वहां पे अपलोड किए जाते हैं, टाइम टू टाइम अपलोड हो जाता है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं। तो Career Definer App play store पे जाके जरूर से इंस्टॉल कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहीं से आप PDF एक्सेस कर सकते हो। All set, let's crack it. Pen और पेपर के साथ सेशन को लाइक कर दिए हो, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो basic concept of pipes and cistern, जो कि कहता है कॉन्सेप्ट ऑफ नेगेटिव एफिशिएंसी क्या है, बड़ा सिंपल सा चीज है। कल मैंने जब आपको पढ़ाया था कि ए एक काम को 10 डेज में कर सकता है, बी एक काम को 15 डेज में कर सकता है, तो ए और बी मिलके कितने डेज में कर सकते हैं, तो आप इन 10 और 15 का एलसीएम लेते थे। इसका एलसीएम कितना होता है 30। इसी को आप अपना टोटल वर्क कंसीडर करते थे। अब 30 यूनिट का काम अगर किसी को 10 दिन लग रहा है तो एक दिन में वो 30 डिवाइडेड बाई 10 यानी कि 3 यूनिट्स का काम कर रहा है। 30 यूनिट का काम करने के लिए 15 दिन लग रहा है तो एक दिन में वो 2 यूनिट का काम कर रहा है। तो अगर आप इन दोनों को मिलके करवाओगे तो ये 3 और ये 2 के साथ एक दिन में 5 यूनिट खत्म होगा। अगर एक दिन में 5 यूनिट खत्म होगा तो पूरा का पूरा 30 यूनिट 5 5 5 5 यूनिट करके कितने दिन लग जाएगा, 30 बाई 5 6 डेज आपका आंसर हो रहा था। यहां तक क्लियर है। लेकिन जब बात आती है pipes and cisterns की तो थोड़ा उसमें चेंज हो जाएगा। क्या यहां पे जैसे ए एक काम को कर सकता है और बी एक काम को कर सकता है, मतलब दोनों ही काम करने की क्षमता रखते हैं। Pipes and cisterns में आपके कुछ इनलेट पाइप्स होते हैं और कुछ आउटलेट पाइप्स होते हैं। सबसे पहले चैप्टर का नाम एक बार समझ लेना। सिस्टर्न्स का मतलब होता है टंकी या फिर टैंक, और पाइप्स का मतलब तो सभी को पता है जिसमें आपका फ्लूइड या फिर वाटर फ्लो करता है। तो आपको एक टैंक को भरने के लिए कुछ पाइप्स लगाए जाते हैं। एक चीज ध्यान रखिएगा, अगर ये मेरा एक टैंक है, अगर मैंने दो पाइप ऐसे लगाए जिनका काम है पानी टंकी के अंदर छोड़ना, तो उन्हीं को इनलेट पाइप्स कहा जाता है। और एक ऐसा पाइप अगर मैंने लगाया जिसमें से पानी बाहर निकलता है तो उसको आउटलेट पाइप कहा जाता है। इनलेट और आउटलेट का क्लियर है। जब आउटलेट पाइप आता है और वो पानी को बाहर निकालता है, मतलब यहां पे आपके किए गए वर्क को कोई अपोज कर रहा है, इसी को ही नेगेटिव एफिशिएंसी कहते हैं, जो कॉन्सेप्ट ऑफ नेगेटिव एफिशिएंसी लिखा गया है। और उस टाइम पे क्वेश्चन कैसा सॉल्व होगा, जैसा ऐसा कर रहे थे नॉर्मली वैसा, बस एक स्टेप ध्यान रखना है। सर क्या, मान लो ए एक पाइप है जो कि एक टैंक को 10 आवर्स में फिल कर सकता है, फिल कर सकता है, लेकिन बी एक पाइप है जो कि उसी टैंक को 15 आवर्स में अकेला खाली कर सकता है। तो जब मैं ए और बी दोनों को एक साथ चलाऊं तो कितने टाइम में टंकी पूरा का पूरा भर जाएगा, वो आप कैसे निकालोगे? सर मैंने यहां पे देखा तो इन दोनों का एलसीएम 10 और 15 का एलसीएम सर अगेन यहां पे 30 यूनिट्स का है। मैंने कहा टाइम एंड वर्क में जैसे पूरा काम हो रहा था यहां पे और काम नहीं, यहां पे तो आप टंकी को भर रहे हो, तो टंकी को भरने का मतलब आप उसके कैपेसिटी को फिल कर रहे हो, तो ये जो टोटल वर्क है उसको यहां पे टोटल वर्क ना लेके टोटल कैपेसिटी मानेंगे। आपका मर्जी यार, पूरा एक ही चीज है। अगर टंकी का पूरा का पूरा कैपेसिटी 30 यूनिट्स का है और ये टैंक अगर 10 आवर्स में उसको फिल कर सकता है तो इसका एफिशिएंसी पर आवर क्या होगा? 30 डिवाइडेड बाय 10, यानी कि ये 3 यूनिट पर आवर, पर तो लिख दिया, पर आवर फिल कर सकता है। लेकिन जो दूसरा वाला पाइप है ना, वो 15 घंटे में इस पाइप को एम्प्टी कर पाता था, यही तो मैंने बोला था आपको, ये एम्प्टी कर पाता था। एम्प्टी करने के कारण अगर कोई 30 यूनिट निकालने के लिए 15 घंटा लेता है तो वो हर घंटे 30/15 यानी कि 2 यूनिट का पानी निकालता है, 2 यूनिट्स पर आवर का पानी निकालता है। अब जब आप इन दोनों पाइप्स को एक साथ ऑपरेट करवाओगे तो पहला पाइप जो है वो 3 यूनिट का पानी टंकी के अंदर डालेगा, लेकिन दूसरा पाइप जो है वो 2 यूनिट का पानी टंकी से बाहर निकालेगा। 3 गया अंदर, 2 गया बाहर, तो इफेक्टिवली 3 माइनस 2 एक ही यूनिट का पानी टंकी के अंदर जा रहा है एक घंटे में। अगर एक यूनिट जाने के लिए एक घंटा लग रहा है तो पूरा का पूरा 30 यूनिट जाने के लिए कितना समय लगेगा? 30 divided 1 by is equal to 30 hours लगेगा। क्या नीचे देखते वक्त सभी का कमेंट आ गया 30 आवर्स? चलो अगर मैं बात करूं तो ये अगर आपके पास 30 आवर्स है तो अब हम क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, जरा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो अगर हम इसी टाइप के चीज को एक और क्वेश्चन में आपको दूं, जैसे कि आपको अगर बोला गया है कि एक पाइप ए है, वो अगर 10 आवर्स में एक टैंक को फिल कर सकता है, लेकिन ए के साथ एक दूसरा पाइप बी है जिसके चलते टंकी को पूरा का पूरा भरने के लिए 30 मिनट 30 आवर्स लग जा रहा है। अभी हमने देखा ना सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन से क्वेश्चन फ्रेम कर रहा हूं। 30 आवर्स अगर लग जा रहा है तो क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि बी अकेला इस टैंक को भरने के लिए या खाली करने के लिए, क्योंकि ये अगर भर रहा था अब टाइम ज्यादा लग रहा है, मतलब इसका नेगेटिव एफिशिएंसी है, ये खाली करने के लिए कितना टाइम लेगा। तो सर मैंने एलसीएम लिया आपके कहे मुताबिक, मैंने कहा ले 10 और 30 का एलसीएम सर 30 यूनिट्स का, मैंने कहा सर 30 यूनिट्स का एलसीएम, तो एफिशिएंसी की बात करूं तो 30 डिवाइडेड बाय 10 सर 3 यूनिट्स भर रहा है पर आवर, मैंने कहा सर यहां पे 30 को अगर भरने के लिए 30 आवर्स लग रहा है तो 30 डिवाइडेड बाय 30 एक यूनिट भर रहा है एक घंटा। सर मुझे थोड़ा फिशिंग टाइप का कुछ लगा, मैंने कहा क्या हुआ, क्या फिशिंग? सर देखो ए अकेला 3 यूनिट पानी भर सकता था, ये हमने देख रखा, ये कंफर्म है, लेकिन ए के साथ जब बी जुड़ रहा है तो मात्र एक ही यूनिट का पानी टंकी के अंदर जा रहा है। मैंने कहा इसने तो तीन डाला होगा बट इफेक्टिवली एक रह रहा है, तो दो कहां जा रहा है? मैंने कहा दो आपका पाइप बी निकाल रहा है। और अगर पाइप बी एक घंटे में दो यूनिट निकाल सकता है तो अगर मैं उससे पूरा का पूरा तीस यूनिट निकालने के लिए दूं तो वो समय कितना लेगा? सर तीस यूनिट को वो दो दो यूनिट के क्षमता से पंद्रह घंटा ले लेगा, जैसे कि हम अपने प्रीवियस सवाल पे वापस जा चुके हैं। क्लियर? क्या हम आराम से इस चीज को कर सकते हैं? कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, कोई टेंशन वाली बात नहीं। अगर ये कोई टेंशन वाली बात नहीं तो क्या हम आगे बढ़ सकते हैं इस क्वेश्चन पे? ठीक है, तो अगर हम आगे बढ़ेंगे तो अब आपके पास क्या कॉन्सेप्ट है? सब मैंडेटरी अजम्पशंस, कुछ मैंडेटरी अजम्पशंस होते हैं। क्या-क्या मैंडेटरी अजम्पशंस होते हैं मैं आपको एक चीज बता दूं। अगर कभी भी आपको एक टैंक को फिल करने के लिए दिया गया है, ठीक है, अगर आपको एक टैंक को फिल करने के लिए दिया गया है तो आप ये मान के चलिएगा, अगर आपको टैंक में कितना पानी है कुछ है, आपको अगर कुछ बोला नहीं गया, कुछ भी टैंक के अंदर क्या है पानी क्या नहीं है कुछ बोला नहीं गया, तो आपका बेसिक अजम्पशन कहेगा कि अगर मुझे टैंक को फिल करना है, टू बी फिल्ड, तो मेरा टैंक इनिशियली क्या मैं अज्यूम करूंगा, इनिशियली मेरा टैंक एम्प्टी है। और अगर मुझे टैंक टू बी एम्प्टी करना है, मतलब अगर मुझे टंकी को खाली करना है, तो मैं क्या अज्यूम करूंगा, इनिशियली मेरा टैंक जो है वो फुल है। ये दो लाइन जब मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा तो आपको ज्यादा बेहतर क्लियर होगा, तो आप उसके लिए टेंशन ना लीजिएगा। सवाल नंबर एक आप सभी के सामने रख रहा हूं, जल्दी से कीजिएगा भाई, बफर का कोई इशू नहीं होगा यार। एक बार वापस जाके आ जाओ ना, कनेक्ट कर लो, नो बफरिंग, कोई बफरिंग नहीं हो रहा है। एक सेकंड रुकना। ऑल ओके सर, सब सही चल रहा है, सब सही चल रहा है। किसी किसी को हो रहा है, चलो ऑल ओके है मेरा। चलो 18 आंसर आ रहा है बच्चों का। क्या करें, हम कंटिन्यू करते हैं, जिन लोगों का बफरिंग है वो बाद में देख लीजिएगा रिकॉर्डेड, और क्या ही कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है, क्योंकि मेरे हिसाब से तो सब कुछ सही चल रहा है, स्ट्रीम परफेक्ट कर रहा है, ठीक है। एक सेकंड रुक जाओ ना।
मेरे ख्याल से सब कुछ सही है, ठीक है, सही है गुरुजी। चलो जितने लोगों को बफरिंग का इश्यू है वो लोग बाद में देखिएगा, ठीक है, अभी अपना कीमती टाइम इसमें इन्वेस्ट ना करें, बाद में देखिएगा। चलो सही है सर, भाई मैं क्या करूं, no buffer in wifi I guess. चलो देखते हैं और क्या ही कर सकते हैं। ऑल ओके, चलो कल भी ऐसा ही था सर, सही है सर, क्या हो सकता है और प्रॉब्लम। एक सेकंड रुक जाओ, स्टार्ट होने से पहले मैं एक बार देख लूं। कल कोई बोल रहा था ओबीएस को अपडेट कर दो। आप सर, आप एक मिनट मुझे देंगे, एक इंस्टॉल अपडेट आ रहा है, एक बार इंस्टॉल कर देता हूं, ठीक है, एक मिनट का समय दीजिए मुझे, ठीक है। कहीं इसका कोई इशू तो नहीं है। चलो अब एक बार देखिएगा, अब तो मैंने अपने साइड से इसको अपडेट भी कर दिया। ओके है सर, क्योंकि सेशन स्टार्ट कर दूंगा और सही है, ऑल ओके है। मेरे ख्याल से सब कुछ सही है, ओके है, नहीं हो रहा सर अब, ओके है सर, अब है, नो इशू। चलो तो स्टार्ट करते हैं। एक बार सभी को मैं कहूंगा कि एक बार वापस जाके पूरा का पूरा यूट्यूब बंद करके एक बार कनेक्ट कर दो, मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये लास्ट था, क्योंकि इतना बड़ा सेशन रखूंगा अगर बीच में ऐसा होगा तो सोचो ना मुझे भी कैसा लगेगा, आप समझ रहे हो ना। चलो ऑल गुड ना, ओके, अच्छा चलो स्टार्ट करें, ऑल ओके। तो अभी से स्टार्ट करते हैं और क्या कर सकते हैं, कभी कभार थोड़े थोड़े प्रॉब्लम हो जाते हैं। ओके स्टार्ट, सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चलो क्या ही कर सकते हैं यार, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। सवाल नंबर एक अभी स्टार्ट करने वाले हैं, तो जितने लोग अभी भी कनेक्ट हुए हैं आराम से हो सकता है। सर दो पाइप हैं ए और बी जो कि अलोन फिल कर सकते हैं टैंक को 20 मिनट्स और 30 मिनट्स। सर ए अकेला 20 मिनट्स में फिल कर सकता है, बी अकेला 30 मिनट्स में फिल कर सकता है। फिल की बात की जा रही है तो मैंने यहां पे प्लस का साइन दिया, लेकिन उसने कहा कि ड्यू टू ए लीक, एक लीक होने के कारण बॉटम में ये जो टैंक है वो एक्स मिनट्स मोर ले रहा है, एक्स मोर मिनट्स ले रहा है टैंक को फिल करने के लिए। जो लीक है वो अकेला एम्प्टी कर सकता है फुल टैंक को 20 मिनट्स। अब वो खुद दे रहा है कि सर जो लीकेज है मान के चलता हूं वो खुद इस टैंक को एम्प्टी कर सकता है 20 मिनट्स में। सर मैंने तो साफ अपना एलसीएम निकाला, मैंने कहा निकालो। सर एलसीएम निकालने के बाद मैंने देखा कि ये आ गया आपके पास 60 टोटल कैपेसिटी। सर अगर मैं एफिशिएंसी की बात करूं तो इसका 3 यूनिट का, इसका 2 यूनिट का और इसका 3 यूनिट का। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, उसने मुझे एक्स का वैल्यू पूछा, एक्स क्या है पता है? मैंने कहा क्या? एक्स वो टाइम है जो टाइम एक्स्ट्रा लगेगा लीकेज आने के कारण। सबसे पहले अगर मैं आपसे कहूं कि इसी टैंक को बिना लीकेज के भरवाएं तो कितना समय लगता? सर 60 को अगर बिना लीकेज के इन्हीं दोनों पाइप से भरवाएं 6 3 2 5 यूनिट के एफिशिएंसी से, तो नियम अनुसार कितने मिनट्स लगते? सर 12 मिनट्स का टाइम लगता। मैंने कहा लेकिन उसी पाइप, उसी टैंक को अगर आप इनलेट के साथ इस लीकेज को भी ऐड कर दोगे तो 3 2 5 यूनिट का पानी अंदर गया था, लेकिन 3 यूनिट का पानी ये बाहर निकाल लिया, तो मात्र ही मात्र 2 यूनिट का पानी हर मिनट अंदर जा पा रहा है, क्योंकि ये 3 निकाल रहा है ना। तो 60 बटे दो सर 30 मिनट का समय लगेगा। और सर वही वो कह रहा है कि लीकेज के चलते जो एक्स्ट्रा मिनट्स लग रहा है वही एक्स है। सर एक्स्ट्रा कितना है सर? मैंने कहा एक्स्ट्रा तो 18 है, तो एक्स का मान 18 के साथ ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का बिल्कुल सटीक उत्तर कर पाओगे। अगला सवाल आप सभी के सामने जल्दी से। मेरे ख्याल से अभी कोई शायद ओबीएस का ही प्रॉब्लम था। थैंक यू सो मच जो मुझे कल बोले थे ओबीएस अपडेट का, थैंक यू सो मच यार। नहीं तो इतना बड़ा सेशन लूंगा अगर बीच बीच में अटक अटक के चलता ना, बहुत बुरा लगता सही में। थैंक यू सो मच। चलो सर कल ज्योमेट्री की क्लास कीजिए, ठीक है? ज्योमेट्री का क्लास कल हम लगा देंगे प्लस पे, ठीक है? कल प्लस पे 12 बजे एक आपका जो क्लास होगा ज्योमेट्री का हो जाएगा, बिल्कुल चिंता ना करें, ठीक है? 40 एक आंसर आ रहा है। बोटन स्ट्रीम खत्म हो चुका है दोस्त। चलो स्टार्ट करें।
भाई आप लोग जो अभी पढ़ाया जा रहा है प्लीज उस पर ध्यान दें, बाकी सारे चीजों के ऊपर आपका ध्यान है। अभी जो pipes and cisterns है उसके ऊपर किसी का ध्यान नहीं है। किसी को स्केल 3 का सिलेबस कंप्लीट करना है, तो किसी को ज्योमेट्री पढ़ना है, तो किसी को बोट एंड स्ट्रीम पढ़ना है। भाई अभी pipes and cisterns है, अगर ये पढ़ना है तो पढ़ो, नहीं तो आप आराम से रेस्ट लो। जितने लोग पढ़ना चाहते हैं उनको पढ़ने दो, एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ठीक है। चलो, और बाकी अगर कोई दूसरा टॉपिक दिखा तो मुझे लगेगा कि आप कुछ नहीं, मुझे बस डिसरेस्पेक्ट कर रहे हो, सिर्फ मेरा मजाक उड़ा रहे हो और कुछ नहीं लगेगा, फील इतना ही आएगा कसम से। अगर आप ये टॉपिक के अलावा कोई टॉपिक का नाम अभी लिख रहे हो तो मतलब इट्स इंसल्ट टू मी, ठीक है, और कुछ नहीं। अगर आप इंसल्ट करना चाहते हो तो डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के नाम लिख सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। पाइप ए और बी है जो फिल कर सकते हैं टैंक को 6 घंटे और 3 घंटे में। पाइप ए जो है वो 6 घंटे में टैंक को फिल कर सकता है और पाइप बी जो है वो 3 घंटे में टैंक को फिल कर सकता है। उसने कहा पाइप सी जो है वो एम्प्टी कर सकता है एक्स आवर्स में। सर पाइप सी जो है सर वो एक्स आवर्स में एम्प्टी कर सकता है। उसने कहा पाइप ए बी सी जो है वो फिल कर रहे हैं इस टैंक को 2 आवर 24 मिनट्स में। सर 2 घंटे 24 मिनट को सर अगर मैं आवर में कन्वर्ट कर दूं तो, मैंने कहा कैसे सर, मिनट्स को आवर में कन्वर्ट करने के लिए बटे का 60, मैंने कहा 12 में काटोगे 2, 12 में काटोगे 5, तो सर ये 2 होल टू बाई फाइव आवर्स हो गया। मैंने कहा 5 दूनी 10, 10 2 12 बटे 5 घंटे लग रहे हैं जब तीनों के तीनों पाइप मिलके चलते। मैंने कहा सर सी को हटाओ। मैंने कहा क्यों, मुझे तो याद रहा सी एक्स आवर्स में खाली करेगा और क्या, लेकिन मुझे ये पता है कि ए बी के साथ अगर आपका सी भी आ जाएगा तो ये टाइम तो हमें गिवन है ना कि 12 बटे 5 घंटे लगने चाहिए, तो इसको लेके चलो। मैंने कहा चलो सर, मैंने एलसीएम लिया। मैंने कहा कितना हुआ सर, जब ऐसा कोई फ्रैक्शन होता है ना उसका सिर्फ न्यूमरेटर का एलसीएम लो। मैंने कहा क्यों, क्योंकि सर जब आप न्यूमरेटर 12 ही इसका एलसीएम ले रहे हो सबका, तो सर 12 बटे 6 इसका एफिशिएंसी 2 हो जाएगा, 12 बटे 3 इसका एफिशिएंसी 4 हो जाएगा, और 12 बटे 12 बटे 5 वो 5 ऊपर चला जाएगा। मतलब डिनोमिनेटर का स्थान तो सर हमेशा ऊपर रहेगा, यहां 7 रहने से भी वो ऊपर जाता, 9 रहने से भी ऊपर जाता, 11 रहने से भी ऊपर जाता। तो मुझे सिर्फ काटना किसको है, न्यूमरेटर को। तो सिर्फ जब भी ऐसे फ्रैक्शंस आपको मिले आप न्यूमरेटर का एलसीएम ले लेना। ठीक है सर, मैंने ले लिया, तो इसका कॉम्बाइंड इसका एफिशिएंसी आ गया 5। अब सर कुछ कहना चाहते हो? मैंने कहा बहुत कुछ कहना चाहता हूं। मुझे पता है कि ए और बी जब ओपन होंगे तो वो 2 और 4 यानी कि 6 यूनिट का पानी टंकी के अंदर कंफर्म डालेंगे, लेकिन सी कुछ तो कर रहा है जिसके चलते 6 का पानी नहीं मात्र 5 का ही पानी जा पा रहा है। सर 6 से 5 ना एक निकाल रहा है सर। मैंने कहा अगर वो एक निकाल रहा है तो अगर मैं उससे पूरा का पूरा टंकी 12 यूनिट का खाली करवाऊं तो, तो सर 12 यूनिट के टंकी को एक एक यूनिट करके हर घंटे में वो 12 घंटे ले लेगा। लेकिन सर आपने एक इससे ही क्यों खाली कराया? क्योंकि जो टाइम सी अकेले लेता है एम्प्टी करने के लिए वही एक्स है और वही हमें टू एक्स प्लस सिक्सटीन तक पहुंचाएगा। अगर एक्स का मान 12 है तो 12 दूनी कितना होता है 24, 24 प्लस 16 कितना होता है 40, और ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का बिल्कुल सटीक उत्तर है। कर पाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं।
अगला सवाल, ध्यान दो बेटा क्लास पे यार, मैं आपको 45 सेकंड से ज्यादा एक भी सेकंड नहीं दूँगा, ठीक है। उतने के अंदर पहले बेसिक चल रहा है, बेसिक तो, तो कंप्लीट कर दो। सर मुझे ये बिल्कुल भी क्वेश्चन बेसिक नहीं लग रहा। मैंने कहा क्यों? सर ये तो कुछ लीटर वीटर करके बहुत भयंकर हो चुका है। मैंने कहा तू क्यों डर रहा है रे? दो टैप है ए और बी जो कि फिल कर सकते हैं एक सिस्टम जिसका वॉल्यूम 648 लीटर है। हम अभी लीटर्स के पास नहीं गए, उसको 24 मिनट में। उनका efficiency A is to B के रेशियो में है। अगर जो नंबर ऑफ मिनट्स जो बी अकेले इस टैंक को फिल करने के लिए लेता है वो अगर 64.8 मिनट्स है, तो मुझे बताओ कि ए इज टू बी मतलब उन दोनों का एफिशिएंसी का रेशियो कितना है। सर अगर मैं आपसे कहूँ कि ए और बी मिलके इस टैंक को कितना टाइम लेते हैं तो आप मुझे क्या कहोगे? मैंने कहा दिया तो है सर, क्या? सर ए और बी मिलके 24 मिनट लेते हैं। अगर मैं आपसे पूछूँ कि इसी टैंक को बी अकेला कितने मिनट में कर सकता है तो आप क्या कहोगे? सर 64.8। सर मैं आपसे एक सवाल पूछूँ? मैंने कहा पूछ भाई। सर अगर एक ही टैंक को इन दोनों को इतना टाइम और इसको इतना टाइम लग रहा है तो टाइम का रेशियो जो होगा एफिशिएंसी का रेशियो इसका इनवर्स होगा। मैंने कहा तू एफिशिएंसी के पास क्यों जा रहा है? सर क्योंकि ए और बी उनका एफिशिएंसी का रेशियो और फाइनली मुझे ए बी ही पूछा है तो मुझे तो जाना एफिशिएंसी के पास है। मैंने कहा तो एफिशिएंसी का रेशियो इनका इन्वर्ट हो जाएगा। सर जब ये उल्टा हुआ ये 64.8 और ये आपके पास 24 हो गया। मैंने कहा थोड़ा कटिंग वटिंग करो। सर पहले इस पॉइंट को हटा के एक जीरो ले आते हैं। मैंने कहा 12 से काटेंगे 5 और ये 4, 12 से काटेंगे ये 20, फिर आपके पास 2 से काटेंगे तो ये 27, 2 से काटेंगे तो ये 10। सर ऑप्शन नहीं है, ऑप्शन नहीं है। मैंने कहा रुकना भाई, ये जो 27 एफिशिएंसी है ये किसका है? सर ये ए और बी का है, जिसमें से बी का एफिशिएंसी कितना होना चाहिए? सर 10 होना चाहिए। 27 में से अगर बी आपका 10 होगा तो ए का एफिशिएंसी कितना होना चाहिए? सर 27 में से 10 गया तो 17। तो मैंने कहा उनका एफिशिएंसी का रेशियो कितना आ रहा है? सर 17 और 10। और यही क्या होना चाहिए? सर यही ए बी। और ये ऑप्शन कहां है? सर ये ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी में है। तो कभी कभार बल का नहीं बल्कि बुद्धि का भी इस्तेमाल कर लिया कीजिए। ये था पूरा का पूरा बुद्धि इस्तेमाल कि ए और बी का समय दिया था, बी का समय दिया था, खेल मुझे खेलना था एफिशिएंसी में, तो मैं आगे बिल्कुल कुछ नहीं करूँगा, सीधा टाइम का इनवर्स रेशियो निकालूँगा, एफिशिएंसी का आएगा। एफिशिएंसी जो आएगा वो ए बी का और बी का आएगा। ए बी के एफिशिएंसी से बी का हटा दूँगा तो ए का अकेले एफिशिएंसी आ जाएगा। अगला सवाल आप सभी के सामने है, जल्दी से कीजिए।
ठीक है, थोड़ा कमेंट भी बीच बीच में देख लूंगा, नहीं तो कोई बोल देगा मेंस का क्वेश्चन है क्या। ठीक है, वो भी बीच बीच में देखना पड़ता है, समझ रहे हो ना, नहीं तो कोई इसी बीच बोल देगा कि मेंस का है क्या। स्टार्ट करें। अच्छा, पाइप पी जो है वो लेता है एक्स आवर फिल करने के लिए एक एम्प्टी टैंक को। मैं 50 उससे ज्यादा नहीं दूंगा, आप जब मैं एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करूं ध्यान से देखिएगा, मैं रिपीट नहीं करूंगा। पाइप पी जो है वो आपका एक्स आवर्स ले रहा है एक टैंक को फिल करने के लिए। सर जो क्यू है वो आपका एक्स प्लस फाइव आवर्स ले रहा है एक टैंक को फिल करने के लिए। सर जो आपका आर है वो 20 घंटे ले रहा है इसी टैंक को फिल करने के लिए। मैंने कहा सर क्वेश्चन में क्या पूछा है पता है? मैंने कहा क्या पूछा है? क्वेश्चन कह रहा है कि all the pipes are opened simultaneously and fill the tank in 60 by 13 hours. सारे के सारे अगर मैं पी क्यू आर को चला दूं तो ये टंकी को कितने समय में फिल कर देंगे? मैंने कहा कितने समय में फिल कर देंगे? सर 60 बाई 13 आवर्स में। मैंने कहा ठीक है, मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं। मैंने कहा पूछो, बढ़िया से पूछो। आपके पास पी क्यू आर का टाइम है, आज ही जैसा एक क्वेश्चन किया था वैसे आज एक अलग अप्रोच में खेल खेलते हैं इसको। आपके पास पी क्यू आर का टाइम है? हाँ सर पी क्यू आर का टाइम है। मैंने कहा कितना है? सर 60 बाई 13। मैंने कहा जरा बताना आर का टाइम है? आर आने के बाद पी क्यू का सम आएगा, सम आएगा, फायदा नहीं है, नो सॉरी नॉट, अच्छा नहीं है। तो पी क्यू आर का टाइम हमें कितना दिया था? जा तो रहा था लेकिन रोक लिया खुद को। आप में से कितने लोगों को पता है कि अगर मैंने टाइम एंड वर्क का क्लास किया है उसमें मैंने बताया था कि अगर आपके पी क्यू आर के टाइम से आर का टाइम दिया गया है तो पी क्यू का टाइम लाने के लिए एक ग्रुप है, उस ग्रुप में एक एडिशनल ग्रुप का टाइम है, तो जो एडिशनल ग्रुप का टाइम कैसे निकालते हैं? दोनों का प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय दोनों का डिफरेंस। जब मैं 20 और 60 बाई 13 का डिफरेंस निकालूंगा तो ये 260 में से 60 जाएगा, क्या ये 200 बटा 13 रहेगा? हाँ सर। तो सर ये 200 बटा 13 रहा तो 13 तो 13 के साथ कट गया, मैंने कहा दो जीरो सर दो जीरो के साथ कट गया, मैंने कहा दो इसको साथ काट दिया, हाँ सर। तो सर 6, मैंने कहा ये क्या है सर? ये पी और क्यू के द्वारा लिया गया समय है। देखो भाई इस क्वेश्चन को तो मैं कतई सॉल्व नहीं करूंगा। अगर आपने सच में दिल से टाइम एंड वर्क पढ़ा है तो आपको यह मालूम है कि दो ऐसे समय जिनमें 5 का अंतर हो और जिनका कंबाइंड टाइम 6 हो, वो तो टाइम एंड वर्क का पहला एग्जाम्पल था। क्या 10 और 15, अगर कुछ और होता तो मैं लेता, लेकिन मैं समय बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करूंगा। तो 10 और 15 अगर ये होंगे तभी तो जाके इनका कंबाइंड टाइम 6 होगा, नहीं तो वो भी मेथड मैंने आपको पढ़ाया है, product divided by sum is equal to 6 करके एक्स का मान निकाल लेना, 10 मिल जाएगा। टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करेंगे। अगर पी और क्यू के आपके पास टाइम आ चुके हैं तो उसने क्या कहा, find the efficiency ratio of P and Q. Sir time का रेशियो अगर आप ध्यान से देखोगे तो 5 में काटोगे 2, 5 में काटोगे 3। सर लेकिन ये आंसर नहीं है, गलती से भी मत चले जाइएगा ए के साथ। मैंने कहा क्यों? क्योंकि सर जो एफिशिएंसी का रेशियो है वो इसका उल्टा होगा 3/2, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही उत्तर। अगर आपको 10-15 नहीं दिखता, कुछ और दिखता तो आप कैसे करते? सर पी और क्यू को जो टोटल टाइम लगना चाहिए वो 6 लगना चाहिए। अगर इसको x लग रहा है और इसको x प्लस फाइव लग रहा है तो दोनों का combined time product upon sum होना चाहिए। इसको सॉल्व करके भी आप एक क्वाड्रेटिक को x का मान 10 निकाल सकते हो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगला सवाल, मैंने ऐसे ही किया, बहुत सही। ओ, ओ, ओ। अभी तक क्वेश्चन आया नहीं ना, इसीलिए आपको मजा नहीं आ रहा होगा। अभी बेसिक वार्म अप चल रहा है ना। हाँ, आने दो, आने दो, ठीक है। सी एक आंसर आ रहा है भाई, समय रोक दूंगा एक आंसर आते ही, 2-3 आंसर आने से अच्छा। 3 ए के पास जा रहे हैं बच्चे, सी के पास जा रहे हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। ऋतिक भाई के ऊपर भरोसा तो है, भरोसा रख के ऋतिक भाई जा रहा हूं आपके पास, ठीक है। चलो, P Q R can fill a tank in 12, 16 and 24. Sir P 12, Q 16, R 24. Sir, all three began to fill the tank together, but P and Q left 3 and 4 minutes respectively before filling. A normal सवाल है। If the total time taken by all of them to fill the tank is P, then find the value of 37.5% of P. Sir, मैं कुछ कहना चाहता हूँ, टोटल टाइम को मैं ही x अज्यूम करता हूं, मैंने कहा, लेकिन उसने खुद ही दिया है P, तो मैं P ही लूंगा। मैंने कहा तो कैसे करोगे? सर पहले तो मैं एलसीएम लूंगा। मैंने कहा कितना हुआ? सर 48। मैंने कहा फिर एफिशिएंसी निकालूंगा, 4, 3 और 2 का। सर पूरा टाइम P का है। मैंने कहा आपका जो P है और Q है वो 3 दिन और 4 दिन पहले छोड़ के जा रहे हैं, मतलब R ने अकेले पूरे के पूरे P डेज एंटायर तक काम किया होगा।
एक दिन में दो यूनिट तो पी डेज में इतना काम टू पी का काम कर रहा होगा। मैंने कहा सर ये जो आपका पी नहीं है वो अगर तीन दिन पहले छोड़ के चला गया तो वो पी दिन तक नहीं है, वो पी से तीन दिन कम है, पी ड्यूरेशन तक नहीं है, उससे लास्ट तीन दिन था छोड़ के चला गया, पी माइनस थ्री डेज तक है। क्यू जो है वो आपका लास्ट से चार दिन था छोड़ के चला गया, मतलब चार मिनट, सॉरी दिन बोल रहा हूं सॉरी, तो ये पी माइनस फोर। और सर पता है जब ये इतना दिन, ये इतना दिन और ये इतना दिन काम करेगा तो कितना काम होगा? मैंने कहा कितना सर? टोटल वर्क 48। मैंने कहा तो करना बराबर four P three P seven P two P nine P minus twelve minus twelve minus twenty four is equal to forty eight. Twenty four इधर आ जाएगा तो सेवेंटी टू बराबर नाइन पी, तो पी का मान कितना आ गया हमारे पास आठ। अगर पी आठ है तो उसने कहा 37.5% यानी कि three by eight times of P यानी कि एट कितना होता है, तो आप क्या कहोगे उत्तर तीन, यानी कि option number A. Warm up सवाल और बेसिक कितने करवाऊं? 45 सेकंड हार्डली। जितने भी लोग हैं एक बार सबसे अनुरोध करूंगा कि सेशन को लाइक जरूर से कर दीजिएगा। तीन, अरे तीन खत्म हो चुका है दोस्त, तीन खत्म होके हम आगे बढ़ चुके हैं। सर सोचो वार्म अप किसी को अगर मेंस का लग रहा, हाँ वो भी है। डी एक आंसर सना जी बोल रहे, भरोसा है आपके ऊपर सना जी, तोड़िएगा नहीं बस। Pipes P Q and R जो है वो रिलीज कर रहे हैं तीन डिफरेंट सॉल्यूशन। HNO2 ये क्या होता है एक मुझे याद नहीं है, HCl तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, ये HI क्या है, HNO2 नहीं HNO3 होता है ना, नाइट्रिक एसिड, HNO3 शायद वो लिखे हैं, मुझे उससे कोई मतलब नहीं। All these three pipes fill the empty tank in 12 minutes, 18 minutes and x minutes. मतलब जो पाइप P है वो 12 मिनट्स में फिल कर सकता है, Q जो है वो 18 मिनट्स में फिल कर सकता है और R जो है वो आपका x मिनट में फिल कर सकता है। मैंने कहा सर अगर मेरे सारे पाइप्स को ओपन किया गया तो 5 मिनट में tank will be 65 by 72 times fill, मतलब जितना टैंक का कैपेसिटी है उसका 65 बाई 72 ही फिल्ड है। Then find the value of 4x। मैंने कहा 4x को छोड़ो, इनका एलसीएम लेने का मन नहीं कर रहा। सर मन तो कर रहा है लेकिन ये x को देख के रह गया। मैंने कहा चिंता ना को, 12 18 का एलसीएम कितना है सर? 36, इसको भी उसके साथ ले लो, मतलब सर 36x। सर ऐसे क्या होगा, ऐसे जब इसका एफिशिएंसी आएगा तो 36x को 12 से डिवाइड करोगे तो 3 और ये x रह जाएगा। ओके सर ठीक है, 2 x रह जाएगा, ओके सर, और x x के साथ कट के इसका एफिशिएंसी कितना हो जाएगा 6।
इन तीनों का कॉम्बाइंड एफिशिएंसी कितना है sir? Three x, two x, five x plus thirty six. क्या आपको पता है इस कॉम्बाइंड एफिशिएंसी में ये तो आपका एक मिनट का काम है इन तीनों का। ऐसे इनको मैं कितने मिनट तक चलाऊँगा? पाँच मिनट तक चलाओ सर, पाँच मिनट कोई प्रॉब्लम नहीं। जानते हो पाँच मिनट चलने के बाद क्या होगा सर? क्या होगा, जो आपका टोटल कैपेसिटी है उसका 65 बाई 72 टाइम्स आपका फिल हो जाएगा। सर मेरा टोटल कैपेसिटी 36x से मैंने लिया है, मैंने कहा सर अगर इसी का 65 बाई 72 टाइम्स फिल्ड है तो इसी का 65 बाई 72 ही ये लोग पाँच मिनट में फिल कर रहे हैं। मैंने कहा बात तो सही है सर। मैंने काटा 36 से काटा दो बार, पाँच से काटा सर तेरह बार, दो को क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो दस एक्स प्लस बहत्तर इज इक्वल टू तेरह एक्स, सर तीन एक्स इज इक्वल टू बहत्तर तो x is equal to sir चौबीस। मैंने कहा एक्स तो चौबीस है लेकिन उसने पूछा क्या है सर? पूछा तो उसने फोर एक्स है, तो चौबीस चौके कितना हो जाएगा सर? छियानवे। ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का बिल्कुल सटीक उत्तर है। क्लियर? आगे बढ़ जाओ। क्लास जिनका बीच बीच में रुक के चल रहा है एक बार वापस जाके आइए, क्योंकि मेरा तो और रुक नहीं रहा, बिल्कुल नहीं रुक रहा। जो मेरा पहले रुक रहा था इसीलिए मैं कंसर्न था, अब बिल्कुल भी नहीं रुक रहा मेरा। तो आप एक बार पूरा काट के यूट्यूब को दोबारा कनेक्ट कीजिए, इतना रिक्वेस्ट है। टोटल टाइम से भी मस्त, नो नीड। हाँ अरे हो सकता है, मैंने तो आपको एक बेसिक रास्ता दे दिया। सर आप टेलीग्राम पे क्यों नहीं देते? क्योंकि मैंने एक ऐप बनवा रखा है, मैंने उसमें इन्वेस्ट किया हुआ है ना, तो उसका भी कुछ ना कुछ थोड़ा रिटर्न आना चाहिए, तो मैंने PDF पे डाल, PDF उसमें डाल रखा है ऐप पे, क्योंकि वो भी बड़े मेहनत से बनाया गया है, उसको मैं डॉर्मेंट नहीं कर सकता दोस्त, ठीक है। तो आपके लिए और बहुत कुछ मैं दे रहा हूं, आप उसमें भी अगर और डिमांडिंग हो गए तो आप सोच भी सकते हो ना थोड़ा, ठीक है। <clears throat> क्या आपको ऐप में पूरा खूबसूरत तरीके से मिल रहा है, क्योंकि मैं डेली एक्टिव नहीं रह पाता, मैं मेरा टेलीग्राम का एक्सेस किसी को नहीं दे सकता। आपको पता है मेरा टेलीग्राम का एक्सेस कोई अगर लिया तो कुछ हो सकता है। तो मैंने अपना एक ऐप बना लिया, ऐप का एक टीम रख लिया, वो अपना आराम से उसके अगले दिन तक PDF आपको दे देते हैं। मैं इतना बिजी रहता हूं, मैं आपको PDF देने के लिए तीन दिन लगेगा, अफोर्ड कर सकते हो नहीं ना? तो ऐप पे जाओ, PDF निकालो। Three pipes A B and C can fill a tank in eight hours. Sir A B C है, हाँ सर ए बी सी है, वो एक टैंक को फिल कर सकते हैं एट आवर्स में। मैंने कहा sir after working at it together for three hours C is closed and A and B can fill the remaining part in six hours. मजेदार क्वेश्चन है, ऐसा लेके इसको फायदा नहीं है। If the time taken by C to fill the tank alone is T, then find the value of 66.66% of T. Star mark कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है।
दोस्त मेरा ए का ना बी का ना सी का किसी का एफिशिएंसी नहीं है, उसने मात्र सिर्फ एक ही टाइम दिया है। आगे उसने कॉन्फिडेंटली कहा कि तीन घंटा चला दूंगा, बंद कर दूंगा, फिर छह घंटे में भर जाएगा ऐसे। तो मुझे ये पता है कि ये एफिशिएंसी बेस्ड सवाल है और कैसे डील करना है। सर ए का जो एफिशिएंसी होगा, बी का जो एफिशिएंसी होगा, सी का जो एफिशिएंसी होगा, उस एफिशिएंसी में हम लोग आठ घंटे में टंकी को भर सकते हैं। मैंने कहा ठीक है, जैसे मैन इन टू डेज वर्क आ रहा था। अगर उसने कहा कि working at it together for three hours, अगर ए बी और सी मिलके आठ घंटे ना चल के तीन घंटा चलेंगे, उसके बाद सी को बंद कर दिया जाएगा। सी को बंद कर दिया जाएगा मतलब कौन कौन चलेंगे, अब ए और बी ही चलेंगे। तो जो रिमेनिंग पार्ट है वो छह घंटे में भर जाएगा, मतलब ए और बी छह घंटे में बाकी भर देंगे। बाकी मतलब ये जो ऑलरेडी तीन घंटे में भरा था, बाकी जो छह घंटे में भरेगा, इसको अगर मैं जोड़ दूं तो टोटल जो आपके आठ घंटे में भर रहा था कैपेसिटी वही हो जाएगा। एबीसी का एट टाइम्स से एबीसी का थ्री टाइम्स जब मैं इधर लाके माइनस करूंगा, क्या आप सभी को A plus B plus C का फाइव टाइम्स दिखा? अगर आपने बचपन में मैथ्स पढ़ा होगा तो। अरे इसका एट टाइम्स से इसका थ्री टाइम्स माइनस करूंगा तो उसका फाइव टाइम्स रहेगा, और इज इक्वल टू यहां पे ए प्लस बी का सिक्स टाइम्स रहा। ये मेरे पास five A plus five B plus five C is equal to six A plus six B हो जाएगा। और यहां पे sir five C is equal to A plus B हो जाएगा। मैंने कहा ऐसा कैसे सर, फाइव ए इससे माइनस होगा, फाइव बी इससे माइनस होगा। मैंने कहा सुनो ये एफिशिएंसी बेस्ड सवाल है तो थोड़ा कुछ ढंग का लिखो। सर एफिशिएंसी बेस्ड सवाल में तो हम तो रेशियो निकालते हैं। मैंने कहा निकल रहा है? हाँ सर। मैंने कहा कैसे सर? ए और बी में, मैंने कहा हाँ हाँ, अगर हम यहां का सी लेकर डिवाइड कर दें, मैंने कहा हाँ हाँ, तो पांच रहेगा ऊपर और इसमें बटा का एक लिख देंगे सर। मैंने कहा इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब है कि ए और बी का कॉम्बाइंड एफिशिएंसी अगर पांच तो सी का एफिशिएंसी एक। मैंने कहा ठीक है सर। उसने क्या कहा पता है? मैंने कहा क्या कहा सर? उसने जो कहा हम उसको नहीं फोकस करेंगे। मैंने कहा क्यों? क्योंकि सर आपका परवरिश कह रहा है कि एफिशिएंसी बेस्ड सवाल में इसका नेक्स्ट पार्ट होना चाहिए टोटल कैपेसिटी। मैंने कहा हाँ मैंने पढ़ाया था, लेकिन कैसे निकालें सर? तीनों का कॉम्बाइंड एफिशिएंसी है? मैंने कहा नहीं सर है ना। मैंने कहा कैसे? ए और बी का इंडिविजुअल कितना पता नहीं, लेकिन ए बी का कॉम्बाइंड पांच है और सी का एक है, तो ए बी सी का कॉम्बाइंड एफिशिएंसी छह का है। और छह यूनिट के एफिशिएंसी से अगर आठ घंटे लगते हैं तो छह इंटू आठ टोटल कैपेसिटी कितने का है? अड़तालीस का। अगर टोटल कैपेसिटी अड़तालीस का है तो जो समय सी लेगा वही टी है। सर सी कितना समय लेगा पता है? मैंने कहा कितना सर? सी का एफिशिएंसी कितना है? मैंने कहा सी का एफिशिएंसी एक है, तो एक एक यूनिट के एफिशिएंसी से अड़तालीस भरने जाएगा तो समय कितना लगेगा? अड़तालीस। और वही सर टी का मान है। मैंने कहा सर अगर टी अड़तालीस है तो 66.66% मतलब टू थर्ड ऑफ टी कितना होगा? मैंने कहा दो तिहाई अड़तालीस का, मैंने सुना है सोलह दुनी बत्तीस होता है। ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सटीक उत्तर।
दैट्स इट, बड़े आराम से कर सकते हो। सर मेरे मन में एक दुविधा है, मैंने कहा हाँ पूछो। अगर वो ए बी का टाइम पूछता तो क्या आप निकाल पाते? मैंने कहा सर कैसे? 48 काम को अगर 5 यूनिट के एफिशिएंसी से करता तो 9.6 टाइम्स लगता, मिनट्स लगता। सर वो ठीक है, ए का टाइम या बी का टाइम? मैंने कहा कैसे निकालूँगा, तुम जहाँ हो मैं वहीं हूँ, मेरे पास ए और बी का ही कॉम्बाइंड एफिशिएंसी है, सोलो एफिशिएंसी नहीं है, तो मैं निकाल नहीं सकता। क्लियर? आगे बढ़े। और कितना वार्म अप करोगे? बीच में हमारा 5-10 मिनट वो इशू हो गया था, नहीं तो 45 मिनट्स अभी से आपका वार्म अप खत्म हो जाता, ठीक है, और क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते। बट अभी 5 मिनट के लिए और वार्म अप करना पड़ेगा। अरे करो, लाइक करो। हाँ कोई बोल रहे हैं जैसे कि Mansi ji, thank you so much support करने के लिए, ठीक है। मानसी जी से देखा नहीं गया कि बंदा इतना चीख चीख के मेहनत कर रहा है और हम यहाँ पे बैठे हैं सेशन को लाइक भी नहीं कर रहे हैं, छी। Great explanation, thank you so much Ankita ji, done. चलो बी सिपुन भाई बोल रहे, सिपुन भाई भरोसा है, तोड़िएगा मत सर। मैंने कहा two pipes M and N can fill a tank in 24 and 48 minutes respectively. Sir M है, मैंने कहा सर 24 मिनट्स में फिल कर सकता है, मैंने कहा सर एन है, मैंने कहा सर 48 मिनट्स में फिल कर सकता है, मैंने कहा सर अगर दोनों पाइप्स को ओपन किया गया x मिनट्स तक और उसके बाद एन को क्लोज कर दिया गया तो जो टैंक है वो फुल है। कॉमन सवाल, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कीजिएगा, इंपॉर्टेंट। पिछला वाला क्या था? लॉजिकल 5 स्टार, ये है no logical nothing, direct question, exam relevant, direct पूछ लेगा, डायरेक्ट पूछ लेगा एग्जाम में ये क्वेश्चन। तो 216 अपॉन एक्स का मान कितना है? सर मैं काम करूँ, मैंने कहा कर। सर इनका एलसीएम ले लेता हूँ, मैंने कहा ले ले भाई 48। सर इनका एफिशिएंसी निकाल लेता हूँ 2 और 1, मैंने कहा सर पूरा घिसा पिटा ट्रेडिशनल कर दूँ सर, तो फिर ऐसे ही करते हैं कि दोनों पाइप को ओपन करते हैं और एक्स मिनट तक चलाते हैं। सर दोनों पाइप को ओपन करेंगे तो 2 प्लस 1 3 यूनिट भरेंगे वो 1 मिनट में, तो पहले एक्स मिनट में उन्होंने इतना भरा होगा। सर एक्स मिनट के बाद क्या हुआ पता है? मैंने कहा क्या? सर हमने एन को क्लोज कर दिया सर। मैंने कहा ठीक है सर, एन को क्लोज करने से खाली एम अपने 2 यूनिट के हिसाब से चलेगा 1 मिनट। मैंने कहा ऐसे करके 2 यूनिट के हिसाब से वो कितने मिनट तक भरेगा सर आपको पता है? मैंने कहा नहीं सर मैं बताता हूं। अगर ऐसा होने के बाद टैंक जो है वो 18 मिनट में पूरा फुल हो जा रहा है, तो 18 मिनट से अगर पहले हमने 4 मिनट लिया होता तो आगे अभी 14 मिनट काम चलता।
अगर हमने पहले दोनों से पांच मिनट काम करवाया होता तो आगे अभी तेरह मिनट बचता। पहले अगर सात यूनिट सात मिनट काम करवाता तो अभी ग्यारह मिनट बचता। मैंने कहा कैसे निकाल रहे हो सर? अठारह माइनस चार, अठारह माइनस पांच, अठारह माइनस सात। तो सर आपको कुछ पता चला? मैंने कहा क्या सर? हमने अठारह मिनट से ऑलरेडी एक्स मिनट्स ले लिए हैं, तो हमारे पास बचे कितने? मैंने कहा एटीन माइनस एक्स क्या? सर वही तो कह रहा हूं कि दो यूनिट प्रति मिनट करके इतने मिनट तक वो ये भरेगा, और जो ये दोनों भरेंगे वो टोटल कितना होगा? कैपेसिटी अड़तालीस। सर ये थ्री एक्स है, ये थर्टी सिक्स है, माइनस टू एक्स है, फोर्टी एट है। ये x is equal to twelve आ गया, और x is equal to twelve आ गया तो उसने कहा दो सौ सोलह बटे x कितना होगा? सर दो सौ सोलह बटे x अगर मैं बारह रख दूं तो बारह एकम बारह, छियानवे मतलब आठ, तो अठारह के साथ ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल हैट्स ऑफ के बेटा गजब जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी, क्योंकि बाजी मारना मतलब स्पीड ही है और कुछ नहीं। सर जब आपने इसको एक्सप्लेन किया तो मेरा मूड ऑफ हो गया। मैंने कहा फिर क्या हो गया भाई तेरा? सर आपने कहा घिसा पीटा घटिया, मतलब आपके पास कुछ ना कुछ बेहतर मेथड है। सर क्या भाई, अगर अठारह मिनट चल रहा है और बीच में तो एन को बंद कर रहा है तो मतलब तुमने एम को पूरा का पूरा चलाया है? हाँ सर मैंने एम को पूरा चलाया है। अठारह मिनट तक वो बेचारा दो दो यूनिट करके कितना भर सकता है? सर अठारह दूनी छत्तीस भर सकता है। मैंने कहा अड़तालीस के कैपेसिटी उससे उसने अगर छत्तीस भरा होगा तो बाकी कितना एम ने भरा, सॉरी एन ने भरा होगा? सर बारह क्या? मैंने कहा वो बारह जो एन भर रहा है वो कितने यूनिट हिसाब से भर रहा है हर मिनट? सर एक एक यूनिट करके, तो उसको वो बारह यूनिट भरने के लिए कितना समय लगा होगा? सर बारह बाई एक, बारह मिनट लगा होगा। मैंने कहा फिर ओके सर बारह मिनट लगा होगा, फिर उसको बंद कर दिया गया होगा, dot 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 dot. मैंने कहा एक्स कितना? सर बारह। क्लियर? एक्स कितना? बारह। तो आप लॉजिकल अप्रोच से करोगे तो पेन पेपर निकालने की जरूरत नहीं। अगर आप घिसे पिटे मेथड से जाना चाहते हो सो फार सो गुड, मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्टार्ट करें। अभी से हम थोड़ा वो जो लीविंग ज्वाइनिंग वाला टाइप का चीज करेंगे, उसके बाद देखेंगे अगला कॉन्सेप्ट। बी बच्चे सैंतालीस, यही मतलब अगर सही है तो, अगर सही है तो ये सही आइडियल टाइम होना चाहिए, ठीक है। तीन देखते हैं सर, एक सिस्टम जो है वो एक चौथाई फुल है। मैंने कहा ठीक है सर, दो पाइप जो कि फिल कर सकते हैं सिस्टम को 15 मिनट्स और 20 मिनट्स में, इनको रेस्पेक्टिवली मैंने ओपन किया और x प्लस तीन मिनट के बाद एक तीसरा पाइप भी हमने ओपन किया जो कि 30 मिनट में इस टंकी को एम्प्टी कर सकता है। मैंने कहा सुनो ना, वो सब बात की बात, तुम्हारे पास जो तीन पाइप्स हैं वो कितने कितने समय में भर सकते हैं वो बता दो। सर पहला पाइप 15 मिनट्स में फिल कर सकता है, दूसरा पाइप 20 मिनट्स में फिल कर सकता है और तीसरा पाइप 30 मिनट में एम्प्टी कर सकता है। मैंने कहा ठीक है, यहाँ तक बात साफ है। हाँ सर, यहाँ तक बात साफ है। सर आगे मैं क्वेश्चन नहीं पढ़ूँगा सर, मैं अपना एलसीएम लेके खुश रहूँगा। मैंने कहा कितना है सर? 60 यूनिट्स का। मैंने कहा एफिशिएंसी कितना है सर? इसका हो गया 4, इसका हो गया 3 और इसका हो गया 2। मैंने कहा ठीक है सर, आपको पता है क्या हो रहा है? मैंने कहा क्या हुआ सर? पहले दोनों पाइप्स को मैंने x प्लस थ्री मिनट्स तक चलाया, उसके बाद हमने तीसरे पाइप को भी खोल दिया और जो सिस्टम है वो पूरा का पूरा two x plus three minutes में फिल हो जा रहा है। तो आपको वैल्यू बताना है x का क्या है। मैंने कहा सुन, जब x प्लस थ्री मिनट्स तक तुमने पहले दो पाइप्स को चलाया तो वो चार प्लस तीन सात यूनिट के हिसाब से x प्लस थ्री मिनट्स में कितना भरे होंगे सर? इतना। यहाँ तक क्लियर है? हाँ सर। उसके बाद तुमने थर्ड खाली नहीं चलाया, थर्ड को भी ऑल्सो ओपन, मतलब पहले दोनों थे, तीसरा भी आ गया। सर पहले दो जो थे वो चार तीन सात यूनिट का पानी अंदर डाल सकते थे, लेकिन तीसरा पाइप आउटलेट पाइप होने के कारण वो दो यूनिट निकाल लेगा, मतलब अब से आगे हर मिनट सात से दो निकाल के पाँच ही यूनिट का पानी टंकी के अंदर जाएगा। सर ये पाँच यूनिट का पानी तो अंदर जाएगा, लेकिन कितने मिनट तक? मैंने कहा बताओ। हाँ सर बताओ। आपके पास जैसे प्रीवियस क्वेश्चन में पूरा टाइम 18 का था जिसमें से आपने x ले लिया था, तो आपके पास आगे 18 माइनस एक्स बचा था। इस क्वेश्चन में भी क्या हो रहा है सर? एंटायर टाइम जो है वो टू एक्स प्लस थ्री है सर। मैंने कहा अच्छा सर, उसमें से हमने ऑलरेडी x प्लस थ्री टाइम ले लिया है सर। मैंने कहा हाँ। तो सर आगे, और हाँ ये कैपिटल एक्स स्मॉल एक्स दोनों बराबर होने चाहिए, हाँ सॉरी। तो टू एक्स प्लस थ्री से जब मैंने x माइनस एक्स प्लस थ्री को हटाया तो ये कितना हो गया सर? टू एक्स से एक्स गया तो रहा एक्स, तीन में से तीन गया तो आगे सर मात्र एक्स ही मिनट है, और इसी एक्स मिनट तक पांच पांच यूनिट में फाइव एक्स यूनिट का पानी टंकी के अंदर जाएगा, क्योंकि सात एफिशिएंसी ज्यादा है। तो इतना और इतना जो जाएगा सर, ये टोटल कितना है? मैंने कहा सिक्सटी क्या? अरे नहीं सर, एक गड़बड़ यहाँ पे है। और मैंने कहा फिर क्या हुआ सर? आपने शायद स्टार्टिंग लाइन ध्यान नहीं दिया, वन फोर्थ टैंक जो है वो ऑलरेडी फुल था, तो आपका सिक्सटी का वन फोर्थ यानी कि अगर पंद्रह ऑलरेडी पानी था तो आपको आगे भरने कितने? मैंने कहा पैंतालीस क्या? हाँ सर पैंतालीस। तो इसको जब मैंने सॉल्व किया तो ये कितना हो गया सर? ये हो गया सेवन एक्स प्लस ट्वेंटी वन और x is equal to two में ऑप्शन ए थ्री वाले सब खत्म हो गए, थ्री गया, थ्री डूब गया, ठीक है। थ्री के लिए मैं क्या ही कह सकता हूं, एक लाइन याद आ रहा है, तबाही हो जाना, टू है आंसर, ठीक है। चलो ए था हमारा। चलो, और इसका प्रीवियस वाला दो था क्या? समझना समझा। आधे बच्चे डैम देख के डर गए होंगे, चार पाइप देख के तो आधे बच्चे। सॉन्ग वंस मोर आज मैं गाऊँगा राहुल भाई, बहुत बार गाऊँगा। ये तो अभी कुछ बेसिक सवाल है, जब आपके सवालों के गलत आंसर लगेगा तब मैं आज कंटिन्यूअसली गाऊँगा, बिल्कुल चिंता ना करो, इत, इतनी सी रिक्वायरमेंट हो तो। चलो बी आंसर कर रहे हैं, चलो देखते हैं समय को रोक के। सर एक डैम है जहाँ पे हमारे पास चार इनलेट पाइप्स हैं, चार। मैंने कहा कौन कौन? Sir A B C D. और जो डैम है वो फिल किया जा सकता है दस मिनट में through the first three inlet pipe. अच्छा, इनलेट पाइप चार है ए बी सी डी, लेकिन जो डैम है वो पहले तीन इनलेट पाइप से दस मिनट में फिल किया जा सकता है। मतलब अगर आप ए को, बी को और सी को चलाओ तो टेन मिनट्स में डैम आपका फिल हो जाएगा। लेकिन it can be filled in twelve minutes through the second, third and fourth. अभी रिसेंट कहीं पे इसी टाइप का एक क्वेश्चन किया तो गया है मुझे जितना याद है। तो अगर हम सेकंड, थर्ड और फोर्थ पाइप को चलाएँ तो बारह मिनट में टंकी आपका फिल हो जाएगा। सेकंड, थर्ड और फोर्थ कौन है? अगर मैं ए बी सी डी मानूं तो B C D are second, third and fourth, and they together can fill the tank in twelve minutes. Okay sir, done done. The third and fourth inlet है also it can be filled through the first and the fourth inlet in twenty minutes. यही टैंक पहले और चौथे पाइप से बीस मिनट में भरा जा सकता था। Is this the first pipe, is this the fourth pipe? तो ए प्लस डी इस टैंक को ट्वेंटी मिनट्स में फिल कर सकते हैं। उसने कहा in how much time required to fill up the dam by all the four inlets, सारे के सारे इनलेट पाइप के द्वारा कितना समय लगेगा। अब देखो इसका सिर्फ एक रास्ता नहीं है, इसके मल्टीपल अप्रोचेस हैं, बट आपको जैसा दिखे वैसा कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। सबसे पहले तो एलसीएम जो कि हो गया सिक्सटी, एफिशिएंसी छह, एफिशिएंसी पांच और एफिशिएंसी कितना सर तीन। अब देखो मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं जो मुझे दिखा सबसे पहले वो ये है कि यहां पे आपके पास एबीसी है, यहां पे आपके पास बीसीडी है। अगर इस वाले एफिशिएंसी से मैं इस वाले एफिशिएंसी को हटा दूँ तो बी और सी चले जाएँगे, क्योंकि इससे इसको माइनस करोगे तो बी बी सी सी चले जाएँगे और मेरे पास रह जाएगा क्या, ए के एफिशिएंसी माइनस डी का एफिशिएंसी। सर ये कितना है पता है? मैंने कहा कितना है सर, ए माइनस डी हो जाएगा आपके पास छह माइनस पांच एक। और जितने लोगों को यह समझ नहीं आया उनके लिए फिर बेवकूफों वाला मेथड कि सर ए बी सी हमारे पास छह है, बी सी डी हमारे पास पांच है, बचपन में इक्वेशन पढ़ा था, इस इक्वेशन से इस इक्वेशन को माइनस करूँगा तो बी बी सी सी कटेगा, ए माइनस डी जो है वो एक का आएगा। लिख लिए सर एडी का कॉम्बाइंड एफिशिएंसी तीन का है, मैंने कहा सर इन दोनों को ऐड करूंगा तो प्लस डी माइनस डी कटेगा, two A is equal to four के साथ ए का एफिशिएंसी दो आ गया। मैंने कहा यहीं रुक के रहो सर, यहीं रुक के रहे? मैंने कहा हाँ। सर क्यों? जब उसने कहा कि मुझे टाइम बताओ जिससे चारों पाइप एक साथ मिलके भर सकते हैं, तुम्हारे पास तो बीसीडी का एफिशिएंसी ऑलरेडी पांच है ना, तो एबीसीडी का एफिशिएंसी कितना होगा? बस ए का दो जोड़ दो उसमें, तो पांच प्लस दो जब जुड़ेगा सात होगा, तो सात यूनिट के एफिशिएंसी में सिक्सटी यूनिट को भरने के लिए जो समय लगेगा वो कुछ और नहीं बल्कि सिक्सटी बाई सेवन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का बेहतरीन सटीक उत्तर होगा। क्लियर? चलो आगे बढ़े। सर आपके गाना सुनने के लिए जानबूझ के गलत करें क्या? इसके नौबत नहीं आने दूंगा, कुछ ही देर में आप जानबूझ के भी सही नहीं कर पाओगे, ठीक है? बस थोड़ा समय तो दो, हर चीज का एक समय। अभी बिगिनर्स भी हमारे साथ लेके चल रहे हैं, उनको भी थोड़ा मजा आ रहा होगा, ऊ, ऐसे करके वो भी चल रहे होंगे, अरे वाह मजा आ रहा है सर। थोड़े थोड़े देर में जब चीजें बदलेंगे तो सब मजा आएगा। देखो सवाल शायद शुरू हो चुके हैं, लेंथ से मालूम पड़ रहा है, प्रतीत पड़ रहा है। पानी पी लेते हैं तब तक। थर्टी एक आंसर आ रहा है सी। समय को रोकें, देखें। सर पाइप ए जो है वो अकेले फिल कर सकता है एक टैंक को ट्वेंटी आवर्स में। मैंने कहा तो सर लिखो ना, मैंने कहा ठीक है। सर जो हमारा एफिशिएंसी है पाइप बी का वो 66.66% कम है पाइप ए से। सर 66.66% टू थर्ड होता है, मतलब ए का एफिशिएंसी अगर तीन पार्ट का है तो उससे दो पार्ट कम आपका एक पार्ट का एफिशिएंसी बी का होगा। मैंने कहा ठीक है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। वही उसने कहा कि B 66.66% less efficient than A. Sir A B C together can fill the tank in 90 hours. Sir A B C together मिलके एक टैंक को 90 आवर्स में फिल कर सकते हैं। उसने कहा where C is an outlet pipe, C जो है वो एक आउटलेट पाइप है। Pipe A B C are opened simultaneously and after T hours pipe C is closed and the remaining tank is filled by pipe A and B in 10 hours. Then find the value of T. उसने कहा A B C को हम ओपन करेंगे और उनको हम T आवर्स तक चलाएंगे, उसके बाद हम C को बंद कर देंगे और जो बाकी का आपका टैंक है उसको A और B 10 घंटे में भर देंगे। तो मुझे T का मान बताओ सर। मैंने कहा वो सब ठीक है, आप कल जैसे एक सवाल था, मैंने पूरा धागा खोल के दिखाया था कि सर आपने तो ये एक एलसीएम लिया था 48, मुझे जितना याद है टाइम एंड वर्क में, फिर 144 कैसे कर दिए। तो इतना कलेश, इतना डाउट ना हो तो मैं एक सिंगल फ्रेम में क्वेश्चन को करता हूं। अगर मेरा ही मन कह रहा है कि ए 3 यूनिट का काम करने के योग्य है एक घंटे में, और अगर सच में उसको 20 घंटे लग रहे हैं तो मेरे हिसाब से जो टोटल कैपेसिटी आ रहा है वो कितने का आ रहा है सर? 20 घंटे तक हर घंटे तीन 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 यूनिट करके वो 60 यूनिट्स भर सकता है। क्या ये पहला चीज क्लियर है? Yes sir. सर अगर सच में टोटल कैपेसिटी 60 यूनिट्स का है तो उसी 60 यूनिट्स को मैंने सुना है एबीसी को 90 आवर्स लग रहा है। मैंने कहा तो एबीसी का जो कंबाइंड एफिशिएंसी है वो बताओगे? मैंने कहा बिल्कुल। 60 यूनिट को 90 घंटे लगना मतलब हर घंटे 2/3 का पानी अंदर छोड़ने के बराबर है। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा हाँ भाई बोल। सर मैंने सुना है कि ए और बी मिलके एक घंटे में 4 यूनिट का पानी भर देंगे। मैंने कहा हाँ तो, तो सर सी ऐसा कितना निकाल रहा होगा इस 4 में से? मैंने कहा अच्छा कि आपका इफेक्टिवली पानी 2/3 का ही एक घंटे में अंदर जा रहा है। मैंने कहा तो निकालना एक्स का वैल्यू कि 4 में से सी ऐसा कितना निकाल रहा होगा कि 2/3 बच रहा होगा। सर मैंने देखा कि एक्स उधर चला गया, 2/3 इधर माइनस हो गया। सर 4 में से जब 2/3 जाएगा तो ये 12 में से 2, सर ये 10/3 हो जाएगा। मैंने कहा ठीक है सर, अगर सी आपका 10/3 एफिशिएंसी यानी कि इतना निकालने का सामर्थ्य रखता है तो क्वेश्चन क्या कह रहा है सर? क्वेश्चन कह रहा है कि आपके एबीसी को चलाया गया टी आवर्स। अरे यार जरूरत नहीं था, क्योंकि आपने तो कभी सी को अकेले चलाया ही नहीं, इसकी जरूरत नहीं थी। ये थोड़ा मैंने एक्स्ट्रा मेहनत करवा दिया आपको, सॉरी। तो सवाल कह रहा है कि तीनों को आपने पहले टी आवर्स चलाया था, तो तीनों का कंबाइंड एफिशिएंसी आपके पास है two by three. Two by three unit के कंबाइंड एफिशिएंसी में टी आवर्स में इतना भर पाएंगे। उसके बाद आपका जब सी बंद हो जाएगा तो ए और बी के कंबाइंड एफिशिएंसी यानी कि 4 यूनिट के एफिशिएंसी में 10 घंटे में जो 40 भरेंगे उतने में टंकी फुल। हाँ सर, पूरा टंकी अगर 60 है उसमें से लास्ट में 10 घंटे में अगर इन्होंने 40 डाला होगा तो उससे पहले इस टी आवर्स तक कितने का पानी डल गया होगा सर? 20 का पानी डल गया होगा। तो अगर 20 का पानी डल गया होगा तो टी का मान कितना हो जाएगा सर? 2 से काटा 10, 10 इंटू 3 हो जाएगा आपके पास कितना? 30। और 30 के साथ ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का सही उत्तर है। अगर सवाल में सी का टाइम पूछता तो सी का एफिशिएंसी चाहिए होता, लेकिन सी का एफिशिएंसी मुझे नहीं चाहिए। क्लियर? आगे बढ़े। आप लोग भी मेरे साथ टेन बाई थ्री पहुंच गए हो, चलो कोई नहीं, लेकिन जरूरत नहीं था। नहीं बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही उम्दा क्वेश्चन है, टाइम एंड वर्क में भी आपको देखने के लिए मिल सकता है। कल से लैंग्वेजेस में काफी चेंज किया गया है, जैसे कि आपको कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल मिल सके। सर प्लीज क्या हो गया? सी सर सी का एफिशिएंसी कैसे निकाले? थोड़ा वही बेसिक कॉन्सेप्ट है कि एबीसी का टोटल एफिशिएंसी हो रहा है टू बाई थ्री, जिसमें से आपका ए और बी का कॉम्बाइंड एफिशिएंसी आ रहा है चार, तो सी कितना निकाल रहा होगा, क्योंकि इन दोनों ने तो चार डाल दिया है। अब सी ऐसा चार में से कितना निकाल रहा होगा कि ए बी सी तीनों मिलके मात्र दो बटा तीन का ही पानी जा रहा होगा। सी इधर ले आओ, टू बाई थ्री इधर ले आओ, टेन बाई थ्री पहुंच जाओगे। थोड़ा pipes and cisterns है तो लॉजिकल भाई। स्टार्ट करें भाई, बहुत टाइम ले लिया हो। और दूं डी में भी कैन नॉट डिटरमाइन। एक मिनट तीस सेकंड, क्या अब बोलूं? तबाही हो जाना, अब जितने बार होगा मैं बोलूंगा आपके लिए, ठीक है। डी लग रहा है, सी एंड डी, चलो देखते हैं। आप बोल रहे हो डी, लेकिन बच्चे यहाँ पे अंशिका जी ए डिटरमाइन कर रहे हैं, अजय भाई सी डिटरमाइन कर रहे हैं। डिटरमाइन कैसे कर रहे हो रे? बच्चों का आंसर नहीं आ रहा, तुम लोग हो कि डिटरमाइन कर दे रहे हो, कुछ भी कर दोगे क्या? Two pipes A and B together can fill a tank in thirty five by six minutes. Sir A है, मैंने कहा, सर बी है, मैंने कहा, क्या ये दोनों थर्टी फाइव बाई सिक्स मिनट्स में एक टंकी को फिल कर सकते हैं? हाँ सर हैं। दो पाइप और, सी और डी, सी जिसका एफिशिएंसी डबल है ए का, छोड़ दो, और डी जिसका एफिशिएंसी आधा है बी का, छोड़ दो, वो टुगेदर मिलकर सेम टैंक को इतने मिनट्स में फिल कर सकते हैं। सर वो पहला लाइन अगर हम छोड़ दें तो क्या आप ये कहना चाहते हो कि सी और डी मिलके इस टैंक को 140 बाई 33 मिनट्स में फिल कर सकते हैं? मैंने कहा सर वो लाइन बीच में हम क्यों कंफ्यूज हैं, मैं आपको कुछ बढ़िया कह रहा हूं, ध्यान से सुनो। मैंने कहा सर इन दोनों का कैपेसिटी निकालो। मैंने कहा कैसे इतना भयंकर भयंकर दिख रहा है? सर आप भूल गए लेकिन मैं नहीं भूला, आपने कहा था ना खाली न्यूमरेटर का एलसीएम लेने से काम बन जाएगा क्योंकि डिनोमिनेटर डिवाइड में ऊपर चला जाएगा। मैंने कहा स्मार्ट बॉय। तो सर 35 और 140 का एलसीएम तो 140 खुद है। मैंने कहा सर 140 में जब मैंने 35 बाई 6 को डिवाइड दिया तो बटे 35 वो चार आया और 6 ऊपर चला गया 24। रिपीट बोलने से पहले क्या आप अपना पेन और पेपर इस्तेमाल करके इसको इससे भाग देके 24 निकाल सकते हो, या रिपीट लिखना आसान है इसीलिए लिख देते हो? हाँ थोड़ा पेन पेपर भी लगाओ। 140 डिवाइडेड बाई 140 बाई 33, 140 140 कटा 33, ये आ गया। हाँ सर सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा एबी का कॉम्बाइंड एफिशिएंसी ये है, सीडी का कॉम्बाइंड एफिशिएंसी ये है। मैंने कहा सर ये तो मुझे और कुछ जम नहीं रहा, उसने तो क्वेश्चन आगे पूछ लिया कि जो रेशियो है, टाइम जो लेगा ए और जो टाइम लेगा बी फिल करने के लिए टैंक, वो पूछा है, वो कैसे निकालो। मैंने कहा सुनो थांबा, बीच में जो लाइन दिया है उसको ध्यान से पढ़ना। सी का जो आपका एफिशिएंसी है वो ट्वाइस है ए का। क्या मतलब अगर ए का एफिशिएंसी एक्स है तो सी का एफिशिएंसी 2x है। अरे हाँ सर, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। और डी का एफिशिएंसी अगर आधा है बी का, तो क्या बी का एफिशिएंसी अगर 2y है, सर 2y क्यों, वाई क्यों नहीं? अरे वाई लोगे तो y बाई टू फ्रैक्शन आएगा, अगर 2y है तो उसका आधा वाई होगा। ओके सर ठीक है, ठीक है सर, ठीक है। मैंने कहा अब मेरी एक बात बताओगे? हाँ सर पूछो आप, बस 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 पूछ के देखो सर कि आपका ए और बी का जो कॉम्बाइंड एफिशिएंसी x प्लस टू वाई है वो नियम अनुसार कितना है? सर 24 है। मैंने कहा हाँ बात तो सही है सर। जो सी और डी का कॉम्बाइंड एफिशिएंसी है टू एक्स प्लस वाई का, वो कितना है? मैंने कहा वो तो 33 है। इस इक्वेशन को सॉल्व करने का एक तरीका है कि आप जब इन दोनों को, जब इसका और इसका कोएफिशिएंट इंटरचेंज होते हैं तो जब आप ऐड कर देते हो ना तो दोनों के कोएफिशिएंट बराबर हो जाते हैं। मतलब sir x two x three x, two y y three y, तो इनका जो सम है यानी कि 57 वो तीन एक्स और तीन वाई का होगा, जिससे कि x प्लस वाई आपको कितना मिल जाएगा सर 57 बाई थ्री यानी कि 19। अगर आप इसमें से इसको माइनस कर दोगे तो आपको x का मान कितना मिल जाएगा मेरे ख्याल से 14, और y का मान कितना मिल जाएगा सर 14 में 5 जोड़ने से आपके पास 9। तो अगर x 14 है और y 5 है तो उसने तो मुझे a और b का कुछ संबंध मांगा था, पहले मैं a और b के पास जाके आ रहा हूं, ठीक है सर। A का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा सर, x होते ही a का एफिशिएंसी 14 हो जाएगा सर। मैंने कहा b का एफिशिएंसी सर 2y होते ही उसका एफिशिएंसी 10 हो जाएगा सर। मैंने कहा सर दो पर्सन जिनका एफिशिएंसी 14:10 में रहता है तो उसने कहा कि उनको जो टाइम लग रहा होगा वो किस रेशियो में होगा। मैंने कहा उल्टा दो 10 14 और कट कर दो 5 7। तो आप में से जितने लोगों ने आंसर 5 7 यानी कि ऑप्शन नंबर सी को आंसर मार्क किया है, हैट्स ऑफ, कीप इट अप, गजब, जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी। अगर आपने इतना मेहनत करके धैर्य थोड़ा खोया होगा और 5 7 के जगह 7 5 को पिक किया होगा तो तबाही हो जाना, ठीक है, क्योंकि वो आपका एफिशिएंसी का रेशियो है और आपको पूछा है समय का रेशियो। मजेदार था। इस क्वेश्चन के लिए एक लाइक मांग सकता हूं मैंने, इसीलिए तो कहा था अंशिका जी आप ही के लिए तो गाना गा रहा हूं मैं तब से, तबाही हो जाना। चले, लकी हैं आप अंशिका जी, और उसके साथ अनलकी भी है कि गाना सही नहीं है, ठीक है, गाना गा रहा हूं इसलिए लकी हो, लेकिन गाना सही नहीं है इसलिए अनलकी भी हो। चलो <laughs> चलो सर आप ग्रेट टीचर हो। अरे चलो थैंक यू सो मच। ये सब बहाने हैं क्या क्वेश्चन का लेंथ बड़ा होने के कारण? चलो आपने गाया तो बढ़िया है। चलो इसको मैं रोकता ना, रोकूँगा नहीं, पहले पहले तबाह करूँगा उसके बाद रोकूँगा। रोके ले लो डेढ़ मिनट यार। मैं आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा, अभी से 8 मिनट्स 30 सेकेंड्स तक कोई भी पेन पेपर पे हाथ नहीं लगाएगा। क्या इतना अनुरोध मैं कर सकता हूँ और आप मान सकते हो? 8 मिनट 30 सेकंड तक अब पूरा का पूरा सिस्टम मेरे पास है, आपके पास कुछ नहीं है। आप प्लीज ड्रॉप योर पेन्स कीजिए, ठीक है सर? मैंने कहा हाँ। सर एक्स अकेले फिल कर सकता है, मैंने कहा हाँ। टू थर्ड एक एम्प्टी टैंक का 28 आवर्स में, मैंने कहा सर अगर टू थर्ड 28 आवर्स में तो पूरा टैंक 28 का टू थर्ड उल्टा दूँगा, थ्री बाई टू कर दूँगा, तो आपने पढ़ाया था, तो सर ये आपके पास 42 आवर्स में फिल कर सकता है। मैंने कहा सर वाई जो है वो थ्री फिफ्थ फिल कर सकता है सेम टैंक का 21, तो सर थ्री फिफ्थ का उल्टा करके फाइव बाई थ्री जब मैंने किया तो सात इंटू पांच सर ये 35 हो गया। यहाँ तक आप सभी ने देख लिया एक्स और वाई के पूरा का पूरा टाइम। पाइप ए है वो एम्प्टी कर सकता है पूरे टैंक को 70 आवर्स में, और अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे एक्स और वाई और ए ही है और कोई पाइप है नहीं। तो मैंने एक्स पाइप 42 आवर्स में फिल कर सकता है लिखा, वाई पाइप जो है वो 35 आवर्स में फिल कर सकता है लिखा, और ए पाइप जो है वो 70 आवर्स में एम्प्टी कर सकता है लिखा। मैंने एलसीएम लिया, कितना आ गया मेरे पास 210 यूनिट का एलसीएम आ गया, और 210 का एलसीएम आते ही जो आपका एफिशिएंसी है 5 यूनिट, जो आपका एफिशिएंसी है 70 6 यूनिट, और जो आपका एफिशिएंसी है 3 यूनिट निकालने का, वो मैंने लिख लिया। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं? ठीक है, ए, चलो हाँ सही है ए, चलो ए देखते हैं क्या है। स्टार्ट करें ध्यान से।
सर उसने कहा कि एक्स और वाई को हमने ओपन किया साइमल्टेनियसली, मतलब पहले एक्स और वाई आपके चलेंगे, और उसने कहा and on every third hour pipe A is open alone, अकेला एक आपका चालू होगा, and again on fourth hour X and Y are open and this process goes on. क्या आपने ये प्रोसेस समझा कि पहले घंटे कौन-कौन चलेंगे? एक्स वाई, दूसरे घंटे कौन-कौन चलेंगे? एक्स वाई, लेकिन तीसरे घंटे में third pipe is also open नहीं कहा गया, third pipe is open alone, मतलब खाली हम ए पाइप को ही ओपन करते हैं और वापस से चौथे घंटे में हम फिर ओपन की बात की गई है ना, क्योंकि बीच में कोई क्लोज होगा तभी तो ओपन करूँगा, बीच में क्लोज होगा तभी ना जाके आप फोर्थ आवर में एक्स वाई को ओपन करोगे। अगर वो कंटिन्यूएशन में ओपन था तो ओपन लिखने की कोई सेंस ही नहीं बनता। तो मतलब अगेन आपका एक्स प्लस वाई चलेगा, फिर आपका पाँचवें घंटे एक्स प्लस वाई चलेगा, and on every third hour में अभी दूसरा थर्ड आवर यहाँ आ रहा है छठे घंटे में, जहाँ अकेला ए चलेगा। ये सिस्टम सभी का क्लियर है, किसी का कोई प्रॉब्लम नहीं है। सर जब एक्स और वाई चलेंगे तो सर वो छह पांच ग्यारह भरेंगे, मैंने कहा ओके। सर जब एक्स प्लस वाई चलेंगे सर वो ग्यारह भरेंगे, मैंने कहा ओके। लेकिन सर जब ए चलेगा वो तीन निकालेगा, मैंने कहा वेरी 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 ओके। तो सर ये ग्यारह भरा, ये ग्यारह भरा और ये सर आपका तीन खाली हुआ, मैंने कहा ऐसे ही तो सिस्टम चलेगा, ग्यारह ग्यारह तीन, ग्यारह ग्यारह तीन, ग्यारह ग्यारह तीन। मैंने कहा तो आपने कुछ ऑब्जर्व किया या नहीं? मैंने कहा क्या, ग्यारह ग्यारह बाईस यूनिट अंदर, तीन यूनिट बाहर, यानी कि उन्नीस यूनिट का पानी टंकी के अंदर जाने के लिए एक दो तीन, तीन घंटे लग जाते हैं। क्या यहाँ तक क्लियर है? उन्नीस यूनिट का पानी टंकी के अंदर जाने के लिए तीन घंटे लग जाते हैं। मन तो बड़ा करेगा, मन तो बड़ा करेगा कि आप दो सौ दस तक चले जाएँ, लेकिन एक चीज याद रखिएगा, ये तीन यूनिट निकालने के कारण आप डायरेक्ट मल्टीपल्स में नहीं जा सकते। इसको समझने के लिए मैंने साढ़े आठ मिनट मांगा था, क्या एक सवाल? एक इनलेट पाइप है, पेन हाथ लगाओगे हाथ नहीं काट सकता, हाथ मत लगाओ, बस जो सिखा रहा है मेंटर की बात मानो, उसमें कुछ आइडिया है इसीलिए आपको बोल रहा है। सर एक इनलेट पाइप है सर, मैंने कहा वो इस टैंक को भर सकता है सिक्स आवर्स में, मैंने कहा ठीक है। सर एक आउटलेट पाइप है सर, मैंने कहा सर ये इसको एम्प्टी कर सकता है, जो कि एम्प्टी कर सकता है फाइव सेवेंथ टैंक को फाइव आवर्स में, फाइव सेवेंथ टैंक को फाइव आवर्स में, तो पूरा टैंक को फाइव इंटू उल्टा दो, यानी कि सेवन आवर्स में।
सर उसने कहा कि पहले घंटे केवल इनलेट चलेगा और अगले घंटे केवल आउटलेट चलेगा और ऐसे करके वो अल्टरनेटली हर घंटे चलते रहेंगे, तो टैंक फिल होने के लिए कितना समय लगेगा? सर सेम चीज ही है, एलसीएम लिया मैंने 42 यूनिट्स, 42 का एलसीएम लेने के बाद 42 डिवाइडेड बाय 6, सर ये 7 भर सकता है, ये 6 निकाल सकता है। सर आपने पहले चलाया इनलेट पाइप को तो उसने पहले ही घंटे में 7 यूनिट डाल दिया होगा, लेकिन फिर आपने दूसरे घंटे में आउटलेट को चलाया तो वो 6 निकाला होगा। ऐसे ही तीसरे घंटे में आपने 7 डाला होगा और चौथे घंटे में आपने 6 निकाला होगा। आपको पता चल रहा है कि नहीं चल रहा मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने देखा 7 अंदर गया 6 बाहर तो 1 यूनिट का पानी, 7 अंदर गया 6 बाहर तो सिर्फ 1 यूनिट का पानी, और 1 यूनिट का पानी टंकी के अंदर जाने के लिए आपको सर कितने घंटे इंतजार करने पड़ रहे हैं? एक, एक, दो घंटे इंतजार करने पड़ रहे हैं। यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं। मन आपका बहुत करेगा कि 1 यूनिट जाने के लिए 2 घंटे, तो 42 यूनिट जाने के लिए 42 का दुगना 84 घंटे, बट वो गलत हो जाएगा। उस गलती को सुधारने के लिए मैं आपको कुछ कहना चाहता हूं। आप मान लो कि आप सही हो, मैं गलत हूं, बट मेरे कुछ बातों को सुनो पहले। मेरा अगर मन करे मैं 35 यूनिट भराऊं, सर क्यों? सुनो पहले, तो कितना समय लगना चाहिए? सर ये भी कोई सवाल है, बेकार सा सवाल, 1 यूनिट 2 घंटा, 35 यूनिट 70 घंटे खत्म। मैंने कहा सुनो, कोई भी साइकिल कंप्लीट हुआ तो मतलब मैं ऐसा एक लूप चला के आउटलेट में बंद किया हूं काम, मतलब अब जब काम चालू होगा वो इनलेट से चालू होगा। इनलेट जब चालू होगा तो वो कितना यूनिट का पानी डालेगा? सर 7 यूनिट का पानी डालेगा। और कितने घंटे लेगा? सर 1 घंटा लेगा। 35 में 7 डाला तो पानी कितना है? 42। और 70 में 1 जुड़ा तो कितने घंटे हैं? 71। ओके या माइला, ये तो मैजिक है सर। सर ये तो मैजिक है, मैं तो सोच रहा था 84 होगा। तो समझे pipes and cisterns में क्या गड़बड़ है। Pipes and cisterns में आपका खाली काम हो नहीं रहा, आपका काम डिस्ट्रक्ट भी हो रहा है। इसी वजह से आपको फाइनली फोकस रखना है कि मैं कैसे इनलेट से ही लास्ट काम करवाऊं और टंकी को भरूं। मतलब जो 84 आप आंसर कर रहे थे वो 84 में 71st आवर में ऑलरेडी टंकी भर गया था, बट आप रुके नहीं, आप फिर 72वां घंटे चलाए, उसको खाली किए, फिर भरवा के ओवरफ्लो करवाए, फिर खाली किए, फिर ओवरफ्लो करवाए, ऐसे करके आप 84 घंटे पे जा रहे हो, आप मैथ्स का धज्जिया उड़ा रहे हो। सर सब सही है, मैं आपको बहुत अप्रिशिएट करता हूं, गलत हो गया हो गया, सही बताओ ना। मैंने कहा क्या 35 कहां से लाए? मेरा इनलेट पाइप का क्षमता कितना है? 7। तो मैं कोशिश करूंगा कि आखिरी 7 यूनिट वो ही मेरा काम करे, तो मैं मेरे पूरे काम से 7 यूनिट का काम उसके लिए छुपा के रखूंगा। 42 से 7 छुपाऊंगा तो मैं करने के लिए उनको कितना इजाजत दूंगा? 35। क्लियर है ये क्वेश्चन सभी का? जल्दी से, क्या ये चीज क्लियर है? ठीक है सर। क्या मेरे 8.5 मिनट खत्म हुए? नहीं सर, अभी भी टाइम है। मैंने कहा ये एक सवाल देख रहे हो, हाँ सर, हम सब देख रहे हैं। Drop your pens. Pipe A जो है वो एक टैंक को मैंने सुना है 4 आवर्स में फिल कर सकता है। सर एक पाइप बी है जो एम्प्टी कर सकता है 12 घंटे में। ये आपका रिसेंट प्लस वाला क्लो-, क्वेश्चन है, तो टेंशन ना लीजिएगा। सर हमारा क्वेश्चन कैसे कर दिए, अरे ऐसे क्वेश्चन फ्रेम नहीं हो पाते आसानी से, समझ रहे हो ना, क्योंकि इतना खूबसूरत खूबसूरत 15 20 30 मिनट ऐसे करके क्वेश्चन मैं कुछ भी बना दूँगा तो वो गंदा हो जाएगा, आप समझ रहे हो ना, इसीलिए ये क्वेश्चन मैंने उठा लिया वहाँ से, ठीक है। तो चलो, तो पाइप है, ये वाला प्लस वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो पाइप है जो है वो 4 घंटे में भरता है, पाइप बी जो है वो आपका 12 घंटे में एम्प्टी कर सकता है, ठीक है सर, 12 घंटे में एम्प्टी कर सकता है। और जो टैंक है वो ऑलरेडी फिल्ड है अप टू फोर्थ, सी, सी के बारे में बोला नहीं था ना, सी जो है वो फिल कर सकता है 24। क्या आपने इस सीक्वेंस को ध्यान से पढ़ा है? देखो ये भर, खाली, भर। सर आपका ये जो टैंक है वो ऑलरेडी 1/4 ऑफ इट्स कैपेसिटी भर चुका है। Alternate working concept very important in pipes and system, so नजर मत हटाना। फिर पाइप ए को, now pipe A is opened in the first hour alone, pipe B is opened in the second hour alone, and pipe C is opened in the third hour alone, and this cycle is repeated until the tank gets filled. Then in how many hours does the rest of the tank gets filled? Sir ले लूँ? मैंने कहा ले ले भाई, कितना है सर? 24। अरे मैं 48 तक क्यों जा रहा था, 24 में ही काम बन जाएगा ना दोस्त। सर 6 है, सर 2 है, सर 1 है, यहाँ तक क्लियर? हाँ सर। सर जब पहला आपका ए चलेगा तो वो 6 भरेगा, ए, यहीं लिख देता हूँ ना। फिर जब आपका बी चलेगा तो वो 2 निकालेगा, मैंने कहा। फिर जब आपका सी चलेगा तो वो 1 भरेगा। अब देखो यहाँ पे टेंशन क्या है कि हो सकता है फाइनल काम मैं इससे ही करवाऊं, बट अगर वो ओवरफ्लो होके इसके पास आ गया तो मैं रोक तो नहीं पाऊँगा ना, वो एक नेचुरल प्रोसेस है। तो जब भी pipes and cisterns का कोई क्वेश्चन ऐसे 3-4 पाइप्स का दिया हो, जैसे कि यहाँ पे 3 है, जो क्वेश्चन हमने छोड़ रखा है वहाँ पे 3 है, जहाँ पे कंट्रोवर्सी आ सकता है, कंफ्यूजन आ सकता है, वहाँ पे अपने पेस को स्लो डाउन कीजिएगा। मतलब लूप का जो सबसे हाईएस्ट मल्टीपल है वहाँ ना जाके उसके एक आध मल्टीपल पहले से ही धीरे धीरे चेक करना चालू कीजिए। आप मेरे पॉइंट को समझ रहे हो कि आपको एग्जैक्ट जो मल्टीपल मिल रहा है उससे 2 मल्टीपल कम से कम अपने हाथ में रख के धीरे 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 इस प्रोसेस को लेना होता है। सर कैसे बताता हूँ कैसे। सर 6 गया अंदर, 2 गया बाहर, 4, 4 में फिर 1 गया अंदर, तो आप में से सभी ने यह फील किया होगा कि 5 यूनिट का पानी जाने के लिए 3 घंटे का समय लग रहा है। ऐसे करके अगर मैं ऐसे 20 तक चला जाता तो गड़बड़ हो जाएगा। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ 20 तक ना जाके इसको थोड़े पहले मल्टीपल में रख दूँगा। मतलब I know कि the highest multiple up to 24 is the fourth multiple, बट मैंने क्या कहा था, सेफ साइड के लिए एक मल्टीपल अपने हाथ में रखना, थोड़ा टाइम कैलकुलेट लगेगा, because all this types of complicated questions are asked in minimum in clerical mains level, not in PO pre. PO pre का डायरेक्ट ये वाला जो 6-7 का खत्म हो चुका है, माइनस कर दोगे हो जाएगा। तो इन सब के लिए आपके पास थोड़ा समय होगा, तो टेंशन ना लीजिएगा। I know कि 5 का बड़ा मल्टीपल 4 टाइम्स जा रहा है, but I will restrict myself because my mentor have suggested me to go with the least possible number multiple. तो सर अगर मैं सच में आपके बात सुन के 15 यूनिट भरवाऊं, मैंने कहा तो अरे रुको रुको रुको, 15 यूनिट से पहले एक चीज तो मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं, एक गलती मैंने किया है। क्या आपका टंकी का 1/4 ऑलरेडी भरा हुआ है? हाँ सर। अगर 24 में से 1/4 यानी कि 6 यूनिट भरा हुआ है तो आपको जो भरना है वो आगे कहां तक भरना है? सर मुझे आगे 18 तक भरना है। मैंने कहा ठीक है, आप now I need to fill, अब तो आसान हो जाएगा यार, अब ये क्वेश्चन में कुछ आ रहा नहीं, मैंने इस क्वेश्चन को ही क्यों पिक किया पता नहीं चला। अब तो कुछ भी नहीं है, 18 में तो 15 में जाके मैं कर दूंगा आराम से भाई, सवाल मजा नहीं आया। नीड टू फिल 18 यूनिट्स। अब 18 यूनिट्स में आपका जो सबसे बड़ा मल्टीपल है वो 15 दिख रहा है, बट आप जाओ थोड़ा 10 के पास कि कैसे, कि अगर 10 यूनिट मुझे, क्योंकि छोटे चीजें हैं ना, लगा दो सर 10 यूनिट भरने के लिए आपका 6 घंटा लगा होगा। अब मैंने आपको वो चीज क्यों कहा था, क्योंकि सुनो मेरी भाई, अगर मान लेते हैं इसका एफिशिएंसी 4 निकालने का होता, आप मेरी बात को ध्यान से समझना ठीक है, और इसका एफिशिएंसी सपोज 8 भरने का होता, तो 8 में से 4 गया और फिर 1 आया तो 5, ये वाला में कोई चेंज नहीं होगा। लेकिन जानते हो एक चेंज अब आएगा सर, क्या? अगर सच में 10 यूनिट को भरने के लिए 6 घंटे लगे और ये अगर 8 यूनिट भर सकता है तो 18 जाने के लिए इसको 8 यूनिट में सिर्फ एक ही घंटे का समय लगेगा। बोलो हाँ या ना। बट अगर आप 18 को आंखों के सामने रख के 5 के तीसरे मल्टीपल 15 तक चले जाते तो ब्लंडर होता कि नहीं? बस मैं आपसे जो कह रहा हूं ध्यान से सुन रहे हो कि जस्ट इन केस ये 6 ना होके 8 होता, ये 2 माइनस ना होके 4 होता, तो इफेक्टिव तो 5 यूनिट का 3 ही घंटा होता। आप अगर 18 भरने के फॉर्म में 15 तक चले जाते इस लूप को, तो आपका 15 यूनिट भरने के लिए 3 या 9 घंटे लग जाते, उसके बाद भी आप फिर जाओगे भरोगे एक्स्ट्रा 3 यूनिट। लेकिन यहां पे अगर मैं 10 यूनिट तक रहता तो ये चीज कितने में भर जाता सर? 6 घंटे, 1 7 घंटे। तो ये इस चीज का कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं है दोस्त, माफ कर दीजिएगा, मैंने बहुत कोशिश किया but number to number, question to question, इसका कोई ट्रिक काम नहीं दे रहा। तो आपको सिर्फ एक काम करना है, अपने आप को थोड़ा कंट्रोल रखना है कि थोड़ा टाइम मुझे इसमें इन्वेस्ट करना है। अगर मुझे 18 तक भरवाना है तो मैं थोड़े 2-3 मल्टीपल्स अपने हाथ में रखूंगा, मैं 15 तक नहीं जाऊंगा, मैं कहां तक जाऊंगा, मैं 10 तक जाऊंगा। और अगर मैं 10 तक जाता तो ये चीज गलती मेरा नहीं होता। बट अब हम अपने क्वेश्चन को चले आते हैं जो क्वेश्चन हमारा दिया है। तो सपोज मैं 10 यूनिट के पास गया, जितने लोगों को समझ में नहीं आया, मैं गया नहीं हूं, मैं यही हूं, 5 मिनट चुपचाप बैठे रहोगे, सर 10 यूनिट भरने के लिए कितना घंटा? मैंने कहा 6 घंटा। इसके बाद आप इस इनलेट से पूरा का पूरा काम करवा के 18 तक पहुंच पाओगे क्या? नो सर, औकात नहीं है। 6 जाएगा अंदर, फिर 2 जाएगा वापस, मतलब फिर 14, और फिर 14 में एक मैं 15 तक ही जा सकता हूं। मतलब I need to run this loop one more time. So 9 घंटे तो लगने ही लगने हैं। बट यहां से सर मैं कुछ कह सकता हूं। मैंने कहा क्या? 15 यूनिट भरने के बाद आगे का जो 3 यूनिट है वो पहला वाला पाइप ए अपने 6 यूनिट के एफिशिएंसी से मात्र आधा घंटा लेगा। सर किस कॉन्फिडेंस है? जो 6 यूनिट करने के लिए 1 घंटा लेता है उसके लिए अगर मैं 3 यूनिट का काम दूं तो वो आधा समय लेगा, यानी कि आधा घंटा। तो ये टाइम आंसर कितना आएगा? 9 घंटे 30 मिनट्स। आप मेरी बात को समझे? आंसर कितना आया? 9 घंटे 30 मिनट आपका आंसर आया। इस क्वेश्चन को मैं चेंज कर रहा हूं थोड़ा, जितने लोगों को डाउट है भाई मेरा, इसको 8 ना, इसको 8 करने के लिए इसको 3 करना पड़ेगा, इसको 4 करने के लिए, इसको 4 करने के लिए इसको 6 करना पड़ेगा, ये ना 8 करने के लिए इसको 3 और इसको 4 करने के लिए इसको 6, 3 6 24। अगर ये 3 में भर सकता है, ये अगर 6 में निकाल सकता है और ये अगर 24 में भर सकता है, और अगर एक चौथाई टंकी आपका फिल्ड है तो अगर उनको मैं अल्टरनेट में चलाऊं तो आपका पूरा टंकी भरने के लिए कितना समय लगेगा? सर एलसीएम कितना है? मैंने कहा कितना? सर 24। मैंने कहा ओके। सर एफिशिएंसी कितना है? 8 यूनिट भरेगा, 4 यूनिट निकालेगा और आपका 1 यूनिट भरेगा। सर 8 गया अंदर, 4 गया बाहर, यानी कि 4, और फिर 1 गया अंदर। सर ये तो देखेला देखेला लग रहा है। 5 यूनिट पानी जाने के लिए सबको एक एक घंटे यानी कि 3 घंटे लग रहे हैं। सर मैंने कहा क्या? एक चौथाई इसका जो है 6 यूनिट वो भर गया है, तो मुझे अपना पूरा फोकस सर 24 पे नहीं 18 यूनिट पे रखना है। 18 का 5 का सबसे बड़ा मल्टीपल जो है हमने पिछले सवाल में देखा कि 15 तक जाना पड़ रहा है। मैंने कहा सर जरूरी नहीं है, वही तो बताने के लिए नंबर चेंज किया ना मेरे भाई। उत्तेजित होके 18 के पास मत जाना, तीसरे मल्टीपल के पास मत जाना, थोड़ा धीरे धीरे करके दूसरे मल्टीपल के पास जाना कि 5 यूनिट 3 घंटा तो 10 यूनिट 6 घंटा। 10 यूनिट होने के बाद इनलेट के पास काम आएगा और इनलेट जो है वो अगले ही घंटे में 8 यूनिट का पानी डाल के समाप्त कर देगा दोस्त, हाँ या ना? वो समाप्त कर देगा, 18 यूनिट जो आपका बाकी है भर देगा मात्र 7 घंटे में।
तुम क्यों तीसरे साइकिल तक जा रहे हो, 9 घंटे लगा रहे हो? क्या अब ये चीज समझे? ये चीज का कोई ट्रिक नहीं है। आपको मैंने क्या कहा कि अगर मुझे 7 के मल्टीपल में 210 तक जाना है या फिर 215 तक जाना है, I can clearly see that 30 is the maximum possible multiple to reach 215, but मैं थर्टीएथ मल्टीपल के पास नहीं जाऊंगा, सेफ साइड के लिए 28वें मल्टीपल के पास जाऊंगा। अगर आप मुझे मानते हो मेंटर तो मैं आपको ये करवा देता हूं, ठीक है। अगर आप मानते हो मुझे मेंटर तो मैं करवा देता हूं। जो पूछ रहे हैं ये आधा घंटे का सीन, भाई पाइप किसके पास जाएगा? ए के पास। कॉमन सेंस है, 6 यूनिट का पानी वो 1 घंटे में भर सकता है। सर ये कहां लिखा? भाई तो क्वेश्चन लिख भी रहा है या नहीं? 1 घंटे का उसका 6 यूनिट का काम है। अगर 6 यूनिट के लिए उसको 1 घंटा लगता तो उसको 1 यूनिट भरने के लिए देता तो कितना समय लगता? ये सब पढ़े हो तो यूनिटरी। तो 3 यूनिट का काम जब उसके पास जाएगा तो कितना समय लगेगा? 1/6। ये कटता है पता है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर। क्या कर रहे हो, ऐसे करोगे तो कैसा होगा? हम कहां कहां चलने की बात कर रहे हैं और तुम हो के आधा घंटे पे अटके हुए हो दोस्त। हम कहां कहां जाके आ रहे हैं देख रहे हो, मैं किस लेवल पे आपको क्वांट पढ़ा रहा हूं, आप फील कर रहे हो तो एक बार बताना मैं किस लेवल पे आपको क्वांट लेके जा रहा हूं और आप हो के आधे घंटे पे अटके हुए हो। ठीक है सर, सब बढ़िया सर। अब चले आते हैं यहां। मैंने कहा यहां सर 19 यूनिट का पानी जाने के लिए 3 घंटा लगा। अरे सब भूल तो नहीं गए? एक बार सेशन को लाइक करके जल्दी पानी पी के आओ, जल्दी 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 जल्दी। 8 मिनट 30 से बहुत ज्यादा ले लिया ना, बट शायद कुछ सीख रहे होगे आप, शायद। मैं तो अपना बेस्ट दे रहा हूं, कभी कोई कंजूसी नहीं करता हूं, सब आपको दे देता हूं। क्या मैं लेके जाऊंगा? सही में कुछ लेके जाऊंगा क्या? आज हूं कल नहीं रहूंगा, सब कुछ आपके पास पहुंचा देने से मेरा काम आसान हो जाएगा। बहुत सीख रहे हैं। चलो सर मेरा रिप्लाई बोलो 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 बोलो। सर जी ये बोल सकते हैं कि जहां नेगेटिव आ रहा है तो उससे पहले, हाँ उससे पहले ही रुक जाना है, ठीक है, उससे पहले ही रुकना है। जहां नेगेटिव का भी एफिशिएंसी ना हो वहां पे भी आपको नॉर्मली चलना है, ठीक है। सर मेरा पूरा 210 भरना है, सर 19 यूनिट भरने के लिए 3 घंटे लग रहे हैं। अगर आप में पेशेंस है तो आपने ये चीज देखा होगा। सर मैंने एक चीज नोटिस किया, मैंने कहा क्या, 19 का 11वां मल्टीपल जो है वो 209 है। हाँ या ना? सुन मेरी बात, अरे हाँ या ना? और उसका 11वां मल्टीपल सर 33 घंटे है। सर एक यूनिट बचा आएगा इसके पास तो वो 1/5 घंटे लेगा, नहीं इसके पास नहीं, सॉरी, हमारा जो साइकिल का पहला दिन जिसके पास जा रहा है एक्स और वाई, वो 11 यूनिट के हिसाब से उसको कितने में करेंगे सर? एक बटा, अरे भाई मिट जाना भाई मिट, एक बटे ग्यारह और आंसर होगा thirty three whole one by eleven. आप समझे ये गलत है, गलत है। मैंने क्या कहा था, सबसे बड़ा मल्टीपल दिखेगा बट आपको जाना नहीं है, आप थोड़ा पहले रुक जाना। जैसे कि मेरा मन कर रहा है मैं 10वें मल्टीपल तक जाऊंगा, 11वां मैक्सिमम है बट मैं थोड़ा पहले रुक जाऊंगा, मैं 190 यूनिट इससे करवाऊंगा और 10 गुना के हिसाब से 30 घंटे का समय लूंगा। अगले घंटे इसके पास जब काम जाएगा तो ये 11 डालेंगे, उसके अगले घंटे इसके पास जब काम जाएगा तो वो 11 डालेंगे। एक 11 जब डला और एक घंटा जब लगा तो 201 यूनिट आपका हो चुका है फुल और समय लग चुका है 31 घंटे। अब मैं अगले घंटे की बात करूं तो अगला घंटा आपके पास कितना है सर? अगला घंटा में पूरा आपका 11 जा सकता है। मैंने कहा जा सकता है लेकिन मुझे नहीं चाहिए। 210 में मेरा 201 डल चुका है तो 9 यूनिट से मेरा पेट भर जाएगा। ये जो 9 यूनिट है, अभी जिनका सवाल था उसी सवाल से ये क्लियर होगा कि वो किसके पास जाएगा, इसी एक्स वाई के पास जाएगा। अगर ये पूरे के पूरे 11 यूनिट का काम एक घंटे में करने की क्षमता रखते थे तो इन्हीं को जब मैं 9 यूनिट का काम सौंपूंगा तो ये एक बटा ग्यारह इंटू नौ यानी कि नौ बटा ग्यारह घंटे लेंगे। और अगर ये नौ बटा ग्यारह घंटे लेंगे तो जो टोटल टाइम होगा सर कितना होगा पता है? मैंने कहा कितना सर? ये 9 डालने के बाद 210 यूनिट का पानी हो गया, 31 घंटे हो चुके थे और नौ बटा ग्यारह यानी कि thirty one whole nine by eleven hours, option number C इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्या आप समझे? मैं इतना एफर्ट्स दे रहा हूं, शायद ही कोई इतना पेशेंटली आपको समझा रहा होगा। सच बताओ, तीनों के क्वेश्चन का लिंक भी आप समझे? ऐसा नहीं कि फिजूल वाले क्वेश्चंस करवा रहा हूं। आपने तीन क्वेश्चंस का लिंक देखा आपस में कि सबसे पहले आपको यही सीखना था, सबसे प्योर बेसिक, जहां पे आप मुझे मना ही नहीं कर सकते। आपने बोला था ना 84, मैंने पहले वहां आपको गलत प्रूफ किया, फिर आपके दिमाग में अरे नहीं मेरा कॉन्सेप्ट गलत है, समझना आप तो पड़ेगा। फिर समझाने के लिए मैंने इस क्वेश्चन का सहारा लिया, इस क्वेश्चन से एक एक्स्ट्रा पॉइंट जो मुझे दिखा मैंने उस पॉइंट को क्लियर किया, और उस पॉइंट को क्लियर करके वापस से हम उसी क्वेश्चन पे आए जिस क्वेश्चन पे हमने स्टार्ट किया था। क्या अल्टरनेट वर्किंग कॉन्सेप्ट आपका मैंने क्लियर कर रखा है? एक बार आप लोग कमेंट करो, मैं फिर आगे बढ़ूंगा। जल्दी से बताओ, <clears throat> जल्दी से बताओ। अरे अगर नेगेटिव वर्क ही नहीं है तब तो नॉर्मल टाइम एंड वर्क है दोस्त, तब और कुछ टेंशन नहीं। Clear? Definitely all clear, crystal clear ना। एक बड़ा खूबसूरत सा सवाल आ रहा है, उस सवाल का उत्तर दे दे। मैंने भाई सब पढ़ा रखा है। सर क्या? सर अगर आपको पाइप का कहां गया मेरा क्वेश्चन? सीक्वेंस नहीं दिया जाएगा तो क्या ये आपका कैन नॉट बी डिटरमाइन हो जाएगा? दोस्त अगर ये 6 घंटे और ये 7 घंटे और मैं सीधा क्वेश्चन कहता if both the pipes work alternately then how many time it will take to fill the tank completely, then वहां मेरा कॉमन सेंस आएगा कि सर अगर इनलेट पाइप का समय कम है तो इसका एफिशिएंसी ज्यादा होगा, ज्यादा एफिशिएंसी रखने के कारण ये कभी खाली नहीं होगा क्योंकि मैं ज्यादा भर रहा हूं कम निकाल रहा हूं। और अगर मुझे भरना ही है तो आपका जो टंकी है, आपने तो पढ़ा रखा था, एक पूरा स्लाइड में मुझे खूबसूरत तरीके से लिखा था। मैंने कहा क्या कि आपको अगर टंकी भरना है तो I have to assume that initially the tank is empty. Sir इससे क्या सेंस बनता है? If initially the tank is empty तो आउटलेट पाइप को लगा के हवा निकालोगे? बताओ जल्दी। अगर मुझे फिल ही करना है, because filling efficiency is more as compare to the outlet efficiency, then ultimately the tank will get filled. If ultimately the tank is going to be filled, then my assumption says that the tank was initially empty. If that tank was initially empty, तो क्या मैं उसमें आउटलेट पाइप लगा के हवा निकालूंगा? नो. तो my work will begin mandatorily with the inlet pipe. So no cannot be determined. We can determine with common sense. आगे बढ़े। हम्म, मन कुछ कर रहा है क्योंकि इतना एफर्ट दे रहा हूं ना।
ए एक आंसर आ रहा है। स्टार्ट करें? चलो ए, खेलो दिमाग से। ई, स्टार्ट करें। एक बेहतरीन सा अल्टरनेट का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया है, पूरा धागा खोल के जिंदगी में, और अल्टरनेट का कभी आपका डाउट नहीं होगा, इतना कौशिक मोहंती का आप सभी का वादा है। आपको ऐसा अल्टरनेट का कॉन्सेप्ट शायद ही आपके जिंदगी में किसी ने दिया होगा, क्योंकि मैंने अपने पूरे के पूरे एक्सपीरियंस को यहां पे आप लोगों के सामने निचोड़ रखा है। सवाल क्या कह रहा है, ध्यान से सुनते हैं। There are two inlets and one outlet pipe connected to a tank whose diameters are 5 centimeter, 6 centimeter and 7 centimeter respectively. Efficiency of pipe is directly proportional to the square of its diameter and the least efficient pipe can fill the tank in 1 hour. If all the pipes are open together, then in how many minutes 1/5 part of the tank will be full? मैं आपको एक क्वेश्चन कहना चाहता हूं। हाँ सर कहो। <clears throat> ठीक है, एक बार सेशन को लाइक कर देंगे जितने लोग अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। ठीक है सर, हमारे पास जो इनलेट पाइप्स हैं और एक आउटलेट पाइप है जिनका डायमीटर्स इतना इतना है रेस्पेक्टिवली, मतलब दो इनलेट का डायमीटर्स आपके पास है 5 का और आपका 6 का, और जो आपका आउटलेट है उसका डायमीटर आपके पास है 7 का। मैंने कहा सर जो उनका एफिशिएंसी है ना वो अगर निकाल दें तो क्वेश्चन एफिशिएंसी बेस्ड करके हम सॉल्व कर सकते हैं। मैंने कहा सर एफिशिएंसी जो है वो तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उसके डायमीटर के स्क्वायर के साथ। मैंने कहा तो सर डायमीटर अगर 5 है तो उसका स्क्वायर कितना हो जाएगा? मैंने कहा 25। अगर नहीं, मैं क्वेश्चन चेंज करूंगा, ऑप्शन काट दो, क्वेश्चन चेंज करके मैं इसको करूंगा स्क्वायर ऑफ इट्स रेडियस। मैं क्वेश्चन को काट के क्वेश्चन को चेंज करूंगा, क्या करूंगा? क्वेश्चन को काट के करूंगा स्क्वायर ऑफ इट्स रेडियस। जब आपके स्क्वायर ऑफ इट्स रेडियस होगा तो एफिशिएंसी जो है आपका मन क्या करेगा, सर अगर डायमीटर 5 6 7 है तो इनका जो रेडियस होगा सर वो आपका आधा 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 और उसका स्क्वायर करेंगे। मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूं। हाँ सर बताओ। आप अगर इसका आधा करके 2.5 रेडियस इसका स्क्वायर करते, मैंने कहा हाँ हाँ, हाँ हाँ और हाँ हाँ, तो आपको नतीजा सेम मिलता। सर कैसे? क्योंकि ये चीज मैं लिख सकता हूं 25 इंटू पच्चीस, हंड्रेड मल्टीप्लाई करके, इसको कह सकता हूं 30 इंटू तीस, इसको कह सकता हूं 35 इंटू पैंतीस। हाँ सर, 5 में काटोगे तो 5, 5 में काटोगे 5, 5 में काटोगे 6, 5 में काटोगे 6, 5 में काटोगे 7, 5 में काटोगे 7, 5 का स्क्वायर, 6 का स्क्वायर, 7 का स्क्वायर। क्या एक कॉन्सेप्ट और आप लोगों का क्लियर हो गया? जल्दी से बताओ, क्या यहां पे आपके पास है? क्या हो गया? <clears throat> स्पैम मत करो, क्या हो गया? स्पैम मत करो, अरे स्पैम नहीं करेंगे, चलो रुक जाओ। सेम तो, तो क्या यहां पे एक पॉइंट आपका क्लियर है सर? क्या कि अगर उसने मुझे डायमीटर गिवन करके एफिशिएंसी को रेडियस के स्क्वायर में किया होगा तो मैं बिल्कुल भी गुमराह नहीं होऊंगा, मेरा आंसर सेम ही आएगा। क्या ये चीज क्लियर है? आप बेकार फिजूल में इसका आधा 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 करके टेंशन बिल्कुल ना लीजिएगा, आप डायरेक्टली उसको कीजिएगा क्या कि भाई तू रेडियस का स्क्वायर है या डायमीटर का स्क्वायर है, मैं किसी एक का स्क्वायर करने से कल चलेगा। तो आपका एफिशिएंसी कितने लोगों ने फील किया कि 25, 36 और 49 के रेशियो में है? ये दोनों इनलेट पाइप होने के कारण प्लस और ये आउटलेट होने के कारण माइनस। सर अगर ये एफिशिएंसी बेस्ड सवाल है तो मुझे पहले टोटल कैपेसिटी निकालना है। मैंने कहा सर टोटल कैपेसिटी कैसे निकालूंगा? उसने कहा कि जो लीस्ट एफिशिएंट पाइप है वो फिल कर सकता है टैंक को एक घंटे में। सर इसमें से लीस्ट एफिशिएंट कौन है? मैंने कहा जिस सबसे कम भरने का क्षमता रखे, 25। सर ये 25 यूनिट अगर हर घंटे आपका भर रहा होगा और उसको अगर एक घंटा लग रहा है तो टोटल जो आपका कैपेसिटी होगा वो 25 इंटू वन होना चाहिए। मैंने कहा 25 इंटू वन होना चाहिए, लेकिन तुम अगर ध्यान से देखोगे तो तुम्हारा क्वेश्चन यहां पे आगे गेम किसमें आ रहा है? मिनट्स में। तो मैं भी अपने क्वेश्चन को थोड़ा चेंज कर दूंगा कि मैं एक घंटा नहीं अज्यूम करूंगा, मैं उसको 60 मिनट्स कंसीडर करूंगा। तो 25 यूनिट के हिसाब से अगर 60 मिनट में पूरा टंकी भर सकता है तो क्या ये मेरा टोटल टंकी का कैपेसिटी है? हाँ। क्या आपको पता है कि अगर मैं सारे पाइप्स को एक साथ ओपन करूं तो कितने मिनट्स में 1/5 टैंक फुल होगा? सर कितने मिनट्स में? क्या मुझे पूरा का पूरा टंकी फिल करना है? नो सर। मैंने कहा तो सर मुझे इसका 1/5 फिल करना है। मैंने कहा इसका जो 1/5 तुम फिल करोगे इन तीनों के तीनों पाइप को मिला के करोगे? मैंने कहा ये 25 डालेगा, ये 36 डालेगा, 25 प्लस 36 कितना होता है? 61। 61 पानी अंदर गया, 49 पानी बाहर गया, तो इफेक्टिवली पानी टंकी के अंदर हर मिनट कितना रह रहा है सर? 12। और अगर ये 12 रह रहा है तो बटे में कितना आ जाएगा? 12। और 12 से जब मैंने काटा इसको 5 और ये काटा 5, तो लास्ट में फाइनली आंसर कितना रिजल्टेंट रहा? 25 मिनट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का बिल्कुल सटीक उत्तर। क्या आप लोगों ने यही कहा था?
जल्दी से बताओ क्या आप लोगों ने सेम कहा था? तो सबसे पहले हमने क्या सीखा कि अगर वो कभी भी ऐसा डायमीटर देके मुझे बोले कि आपका जो एफिशिएंसी है वो स्क्वायर रेडियस का स्क्वायर है, तो मैं नहीं डरूँगा। डायमीटर का स्क्वायर का रेशियो जो होगा, रेडियस का स्क्वायर का रेशियो वही होगा, क्योंकि सब में by two by two by two by two by two by two जो है वो फोर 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 कैंसिल हो जाएँगे। तो डायमीटर का स्क्वायर का रेशियो और रेडियस का स्क्वायर का रेशियो हमेशा सेम रहता है, चिंता मत कीजिएगा। सबसे पहले हमने डायमीटर का स्क्वायर किया और हमें इस एफिशिएंसी का रेशियो मिला। उसने मुझे लीस्ट एफिशिएंट पाइप के बारे में कहा, तो मैंने लीस्ट एफिशिएंट पाइप जो 25 यूनिट भरता है उसको लिया। उसने एक घंटा दिया था, बट मैंने उसको मिनट्स में ले लिया क्योंकि सवाल मिनट्स के ऊपर आधारित है। एक घंटे 60 मिनट होने के कारण 25 यूनिट करके मैं 60 मिनट में जो पानी भर सकता हूं, ये मेरा टोटल कैपेसिटी है। और इसी कैपेसिटी का 1/5 मुझे भरना है तीनों के तीनों पाइप से, जिनका टोटल एफिशिएंसी 25 प्लस 36 61 अंदर और 49 बाहर के साथ 12 यूनिट का होगा। तो डिवाइड करने के बाद 25 आया इस सवाल का बिल्कुल सटीक उत्तर। क्लियर? अगला सवाल जल्दी से करेंगे। अरे तुम लोग पढ़ो, ठीक है, जो कमेंट जो करना है, जिसको जो कमेंट करना है करने दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। I will ignore your comments the way you ignore the video initially. आपने जिस हिसाब से इस वीडियो को, pipes and cisterns के इतने खूबसूरत कंटेंट को इग्नोर किया था, उसी तरीके से मैं आपके कमेंट्स को भी इग्नोर कर रहा हूँ। आँख बंद कर दीजिए प्रभु, मैं दिखाई नहीं दूँगा। Be Lakshman in this life, ठीक है। अब से तो सारे क्लासेस बस लाइव ही लूँगा और क्या, ठीक है। और हाँ, मैं एक घंटे तक रखूँगा ताकि मैं आज आपको PDF दूँगा वीडियो। हाँ ए दोस्तों, एक बार बड़ा बता देना, आज का वीडियो प्राइवेट करके अगर मैं खाली PDF टेलीग्राम पे दे दूँ, अगर क्वेश्चन लास्ट के 15 क्वेश्चन बन जाए आपसे, मजा आ जाएगा। चलो देखते हैं। सबसे पहले अभी हम कैपेसिटी बेस्ड सवाल के पास आते हैं, वो मजा होगा। हाँ, वीडियो हटा के PDF दे दूँगा भाई, डर जाएँगे। <laughs> ये क्या है, ये अल्टरनेट, अल्टरनेट में क्या करूँगा पता है, उनका जो करेक्ट आंसर आया था वो सब ऑप्शन में थे, 84 था, 31 होल वन बाई इलेवन था, उनको हटा दूँगा। भाई ढूंढते रहो, यही है, तुम इसी लायक हो। दो पाइप ए है और बी है जो फिल कर सकते हैं टैंक को 60 मिनट्स और 80 मिनट्स में रिस्पेक्टिवली। मैंने कहा हाँ सर ए है जो कि 60 मिनट्स। हेडिंग लगा लो, कैपेसिटी बेस्ड सवाल, 3 क्वेश्चन कराऊँगा, कॉन्सेप्ट क्लियर 100%, एक भी क्वेश्चन नहीं रुकेगा जिंदगी में। भाई अंगूठा बेचने की तरह लग रहा है, एक देखे नहीं हो मेले वेले में अंगूठा बेचता है, ये अंगूठा ले लो आपके जिंदगी भर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, एक अंगूठा दो अंगूठा ये ले लो, काला टीका, ये उसी टाइप का फील आया मुझे कि 3 क्वेश्चन कराऊँगा जिंदगी भर और नहीं रुकेगा। चलो सर, ए जो है वो आपका 60 मिनट्स में फिल हो सकता है, बी जो है वो आपका 80 मिनट्स में फिल कर सकता है। मैंने कहा एक आउटलेट पाइप सी है जो कि ड्रेन कर रहा है वाटर 8 लीटर्स पर मिनट के हिसाब से। सारे पाइप्स को अगर मैं एक साथ चलाऊँगा तो वो 48 मिनट्स में इस टैंक को फिल कर सकते हैं। सर अगर हम ए को, बी को और सी को चलाएँ तो क्या 48 मिनट्स में टंकी फिल हो जाएगा? मैंने कहा हाँ वही तो लिखा है, इतना प्यार से पूछ क्यों रहे हो? सर मैं एलसीएम ले लूँ? मैंने कहा और मत पूछना, दोबारा मत पूछना, क्लोरोमिंट खा के आओ, ठीक है। सर कितना हुआ? मैंने कहा 240 का कैपेसिटी। सर ये हो गया 4, ये हो गया आपके पास 3, सर ये हो गया हमारे पास 5, और ये भी देखो इसमें एक आउटलेट पाइप है नो डाउट, क्योंकि सी जो है वो ड्रेन कर रहा है water, but effectively A B के साथ सी 48 मिनट्स में फिल ही तो कर रहा है, तो ये ओवरऑल जो एफिशिएंसी है वो प्लस में है। अब सर क्या करूँ? मैंने कहा क्या करो? सर मुझे इतना साफ साफ दिख रहा है कि ए 4 यूनिट पानी डाल रहा होगा और बी 3 यूनिट पानी डाल रहा होगा, मतलब ए प्लस बी मिलके 7 यूनिट का पानी टंकी के अंदर डाल रहे होंगे। मैंने कहा ऐसी कुछ तो कर रहा है कि 7 के जगह मात्र 5 ही पानी जा रहा है। मैंने कहा क्या किया उसने? सर 7 में से कितना निकालने से 5 होगा? मैंने कहा 2। अब सुनो, कैपेसिटी बेस्ड सवाल का मूल मंत्र, जो आपको रेट दिया है वो किस पाइप का दिया है वो ढूंढो। सर ये जो रेट दिया है वो आउटलेट पाइप सी का दिया है। क्या ये 240 मेरा अजम्पशन है? हाँ सर ये मेरा अजम्पशन है। सर मेरा नहीं सर हम सबका। मैंने कहा ठीक है ना, हमारा अजम्पशन है। हाँ सर। अब हमारे अजम्पशन को सवाल के दिए हुए डेटा के साथ लिंक करने का समय आ गया। सर कैसे? मेरे हिसाब से सी एक मिनट में, सब मिनट में ना, कितना निकाल सकता है? सर मेरे हिसाब से सी 2 यूनिट निकाल सकता है एक मिनट में। अब थोड़ा सवाल के साथ जब लिंक करोगे तो सवाल क्या कह रहा है? सर सवाल कह रहा है कि आपका जो सी है वो 8 लीटर निकाल सकता है एक मिनट में, वो 8 लीटर निकाल सकता है एक मिनट में। अब सी एक ही तो पाइप है, वो एक मिनट में बराबर ही तो निकालेगा जो उसको निकालना है। मतलब हमारे हिसाब से सी जो एक मिनट में निकाल रहा है 2 यूनिट, वो सवाल के हिसाब से जो एक मिनट में निकाल रहा है 8 लीटर के बराबर है। अगर 2 यूनिट 8 लीटर है तो एक यूनिट कितना है सर? 4 लीटर। अगर एक यूनिट 4 लीटर है तो सर उसने कहा ना कैपेसिटी टैंक का कितना है? सर हमारे जो 240 यूनिट का अजम्पशन है वो तो गेम हो जाएगा, इंटू 4 लीटर करके 960 लीटर हो जाएगा। मैंने कहा सही पकड़े हैं, ऑप्शन नंबर डी। अभी बहुत से बच्चे बोलेंगे सर समझ में नहीं आया या जो भी, तो मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूं, जितने लोगों को समझ में नहीं आया please drop your pens. I request everyone, I beg everyone, kindly drop your pens. Drop किए, ड्रॉप किए, सुनो, drop please. A leakage in a cistern would empty it completely in 18 hours. एक लीकेज है जो कंप्लीटली एक टैंक को, प्लीज पेन मत उठाना, 18 आवर्स में एम्प्टी कर सकता है।
If the cistern is full and the inlet pipe with a flow of 6 liter water per minute is opened, now leakage takes 30 hours to empty the cistern. Leakage अकेला 18 घंटा में काम कर देता था, लेकिन अब एक इनलेट पाइप ओपन होने के कारण उसको 18 नहीं बल्कि 30 घंटे लगने वाले हैं एम्प्टी करने के लिए। मतलब उस लीकेज के साथ जब एक इनलेट पाइप आ गया तो उसका काम बढ़ गया, उसको और 18 घंटे में काम नहीं बन रहा, अब वो भी भर रहा है ना पानी, तो अब ये प्रोसेस 30 घंटे का हो गया। सर मैं कुछ कहना चाहता हूं, लेकिन 30 घंटे में भी एम्प्टी ही हो रहा है, तो ये माइनस। सर मैं कुछ कहना चाहता हूं, मैंने कहा कहो। सर एलसीएम ले लो, मैंने कहा ले। सर 90, मैंने कहा हाँ। सर ये 3 यूनिट और ये आपके पास, सॉरी सर ये पा-, 5 यूनिट और ये 3 यूनिट, मैंने कहा। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, लीकेज साफ दिख रहा है कि हर, और ये क्वेश्चन किसमें है ध्यान से देखना, गलती बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते हम लोग, क्वेश्चन आवर्स में है। सर लीकेज जो है वो 5 यूनिट हर घंटे निकालने का सामर्थ्य रखता है, लेकिन इनलेट पाइप आके सब बिगाड़ दिया। मैंने कहा क्या, 5 के जगह मात्र 3 ही यूनिट निकल रहा है, मतलब लीकेज आपका, सॉरी इनलेट आपका कितना पानी भर दे रहा है? सर 5 निकाल रहा था, 2 शायद ये भर दे रहा है, इसी चलते आपका मात्र 3 ही यूनिट का पानी टंकी के अंदर से जा रहा है बाहर। मैंने कहा सुनोगे मेरी बात, जो रेट दिया है वो किसका दिया है? सर उसने कहा है कि जो इनलेट है with a flow of 6 litres water per minute, तो इनलेट का फ्लो दिया है। मैंने कहा इनलेट को कंपेयर कर दें अपना अजम्पशन और क्वेश्चन। हाँ सर। मैंने कहा मेरे हिसाब से जो इनलेट पाइप है वो क्या कर सकता है? सर वो 2 यूनिट आपका भर सकता है हर घंटे में। मैंने कहा सवाल का, सर सवाल मैं बताता हूं सर, 6, 2 बराबर 6, 1 बराबर 3, 90 बराबर 270। सर ये तो इतना बड़ा हो गया, मेरा तो 270 इतना सारा है। क्यों बताऊं सर, क्यों बेवकूफ हो तुम सर, क्यों ऐसा क्यों बोल रहे हो? क्योंकि मेरे हिसाब से ये 2 यूनिट एक घंटे में भर सकता है और सवाल के हिसाब से ये 6 लीटर पानी हर मिनट भर सकता है। अगर वह पाइप 1 मिनट में 6 लीटर भर सकता है तो उसको अगर मैं 1 घंटा दूं, 1 मिनट में अगर वो 6 लीटर भर सकता है तो 1 घंटे में आपका 60 मिनट होता है, तो वो इसका 60 गुना यानी कि 360 लीटर भरने का सामर्थ्य रखता है। अब क्वेश्चन को टैली करें कि जो इनलेट है वो 360 लीटर भर सकता है हर घंटे। अब हर घंटे हर घंटे बराबर होगा, मतलब अपना 2 यूनिट सवाल का 360 यूनिट है, लीटर है, तो अपना एक एक यूनिट सवाल का 180 लीटर के बराबर है, तो अपना 90 यूनिट का अजम्पशन जो टोटल कैपेसिटी उसने मांगा है वो कितना हो जाएगा सर, 90 इंटू 180। मैंने कहा ये कितना है सर, ये हो जाएगा आपके पास 162 और फॉलोड बाय 20 लीटर्स, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही उत्तर। क्लियर?
मजा आया? कॉन्सेप्ट सीख रहे हो? सर आपने कहा था तीन क्वेश्चन करवाएंगे, दो हुआ, गिन अच्छा रहे हो। <clears throat> दो पाइप है ए और बी जो फिल कर सकते हैं टैंक को टेन मिनट्स और फिफ्टीन मिनट्स में। सर ए है टेन मिनट्स में फिल कर सकता है, बी है मैंने कहा फिफ्टीन मिनट्स में फिल कर सकता है, मैंने कहा ठीक है। एक वेस्ट पाइप है जो कि कैरी करता है ऑफ, कैरी ऑफ मतलब निकालता है बाईस लीटर का पानी प्रति मिनट, और ऑल पाइप्स जब ओपन होंगे तो टैंक आपका फुल हो जाएगा और इसको पूरा का पूरा लग जाएगा एक घंटे में। क्या हो गया? If all the pipes are open when the tank, अच्छा बढ़िया सवाल है। अगर सारे आपके पाइप ओपन होंगे कब? जब आपका टैंक फुल होगा तब, तो एक घंटे लग जाएंगे टैंक को एम्प्टी होने के लिए। मतलब जब तीनों पाइप्स को आप एक साथ ऑपरेट करोगे तभी एक घंटे लगने वाले। अब तीनों पाइप में ए बी के साथ आपके पास एक और पाइप कौन होगा? एक वेस्ट पाइप होगा। तो ए बी के साथ एक वेस्ट पाइप है। अगर आप यहां पे गलती से वन लिख दिए तो तबाह हो गए, ठीक है, तबाह। क्यों? क्योंकि सवाल यहां पे मिनट्स में है, ये टेन मिनट्स, ये फिफ्टीन मिनट्स है। तो आपको थोड़ा कॉमन सेंस रख के इसको सबसे पहले तो साठ मिनट करना था, और साठ मिनट में क्या हो रहा है? एम्प्टी हो रहा है। सर मैंने एलसीएम लिया, मैंने कहा कितना? सर साठ। सर मैंने एफिशिएंसी निकाला, मैंने कहा कितना? सर छह, सर चार। मैंने कहा ठीक है। सर अगर मैं आपसे एक चीज कहूं, मैंने कहा कि यहां पे एफिशिएंसी एक का क्या हो रहा है? सर यहां पे तो आउटलेट मतलब निकल रहा है ना, तो ये ओवरऑल आपका माइनस वन में रहेगा। तो सर क्या हो रहा है पता है? मैंने कहा क्या हो रहा है? सर ए और बी ने कंफर्म छह प्लस चार दस यूनिट का पानी डाला होगा। मैंने कहा ये वेस्ट पाइप ऐसा क्या कर रहा है कि एक यूनिट का पानी निकल रहा है? अगर आपने इसको नौ बोल दिए तो फिर भी तबाह हो गया तुम्हारा तैयारी। सर क्यों? क्योंकि दस यूनिट ये भर रहे हैं और ये अगर नौ यूनिट निकालता तो एक यूनिट का पानी भरता, बट एक यूनिट का पानी निकल रहा है क्योंकि एक घंटे में पूरा टंकी एम्प्टी हो रहा है। तो अगर आपको इसको नेगेटिव वन पे पहुंचाना है तो दस का पानी जो गया है उसके साथ साथ डेफिसिट एक क्रिएट करने के लिए आपको ग्यारह पानी निकालना होगा। जो वेस्ट पाइप है वो हमारे हिसाब से, मेरे हिसाब से ग्यारह यूनिट्स का पानी हर, ये क्वेश्चन मिनट में कन्वर्ट है, मिनट निकाल रहा है। और क्वेश्चन के हिसाब से वेस्ट जो है वो कैरी ऑफ कर सकता है बाईस लीटर का पानी हर मिनट में। तो अगर ग्यारह यूनिट मेरा, क्योंकि ये भी मिनट ये भी मिनट हो चुका है ना, जहां पे नहीं होता कॉमन करते हैं, मेरा ग्यारह यूनिट अगर बाईस लीटर क्वेश्चन का है तो मेरा एक एक यूनिट दो लीटर का है, और मेरा एक एक यूनिट दो लीटर तो मेरा अज्यूम्ड सिक्सटी यूनिट्स का कैपेसिटी वन ट्वेंटी लीटर्स होने से कोई नहीं रोक सकता है। ऑप्शन नंबर सी कर सकते हो बड़े खूबसूरत तरीके से। देखा क्या आपका, एक बात बताओ, अल्टरनेट का तो क्लियर हुआ था, यूनिट का कैपेसिटी वाला टाइप खत्म, कैपेसिटी में कोई डाउट नहीं होगा। ऐसे वाले कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन भी हमने देख लिया जहां वो मिनट पे देता है लेकिन क्वेश्चन आवर में होता है, तो सबसे पहले आपको अपना कन्वर्शन मिनट्स को आवर में करना होता है। डैम क्लियर हो चुका है सर, चलो क्लियर सर, आगे बढ़े। कैपेसिटी खत्म हो गया, अब आगे बढ़ते हैं। अब मल्टीपल pipes concept. सोचता हूं कि आपके लिए ऐसे ऐसे कंटेंट लेके मैं क्यों आ रहा हूं जब आपको ही दिलचस्पी नहीं है। एक एक सीक्वेंस में मल्टीपल pipes concept, एक एक सीक्वेंस में पूरा बताओ मल्टीपल pipes concept में क्या होगा। देखता हूं सेशन को लाइक किए हो या नहीं, एक बार फिर आगे बढ़ूंगा। सेशन को लाइक में कंजूसी मत कीजिएगा, कम से कम जितने लोग एंजॉय कर रहे हैं और सीख रहे हैं, मजा आ रहा है ना। आपको नहीं लग रहा कि pipes and cisterns में भी इतने सारे चीजें हैं सीखने के लिए? चलो देखें, स्टार्ट करें। चले, each of the x inlet, और हाँ जो लोग प्रैक्टिस के लिए आए हैं करो इसको, खुद सॉल्व करो। Each of the x inlet pipes can fill the tank in 6 hours and each of the x plus 2 outlet pipes can empty the cistern completely in 9 hours. If all the pipes are kept open, the empty tank gets filled in 18 hours. How many outlet pipes are there? Beautiful, beautiful question. Sir, I don't know how many inlet pipes are there. मैंने कहा we know. Sir कितना? X. सर क्यों मजाक कर रहे हो? सॉरी. आपके कितने आउटलेट हैं वो अभी के लिए मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं, लेकिन जो भी आउटलेट है, ईच ऑफ द इनलेट, वो हर एक इनलेट पाइप 6 घंटे में एक टैंक को भरने का सामर्थ्य रखता है। Clear? Clear. Each outlet pipe वो अकेला आपके 9 घंटे में टंकी को खाली करने का सामर्थ्य रखता है। क्लियर? क्लियर। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा सर एलसीएम लूं? मैंने कहा कितना हुआ? सर 18 यूनिट। सर एफिशिएंसी दूं? मैंने कहा दो। सर ये हो गया 3 यूनिट भर रहा है एक घंटे में, और ये 2 यूनिट एक पाइप, एक पाइप, एक पाइप निकाल सकता है एक घंटे में। सर मैंने जब सारे पाइप्स को ओपन कर दिया, मैंने कहा हाँ हाँ, तो सर जो टैंक है वो फिल हो गया 18 आवर्स। आप मेरा सिर्फ एक काम कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा कि आपका जो भी टोटल कैपेसिटी है वो इस टाइम में कट रहा हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर इसने यहां पे 10 घंटे दिया होता, आप मेरी बात को समझो, अगर उसने कहा कि पूरा का पूरा टैंक 10 घंटे में भर जा रहा है, तो आप इसमें एक काम कीजिएगा, क्या 90 एलसीएम ले लीजिएगा, जैसे कि वो आपका 10 से कट जाए। इससे क्या बेनिफिट होता है, आपका एक स्टेप कट हो जाएगा फ्यूचर में। सर कैसे? अगर सच में 18 यूनिट का टोटल कैपेसिटी है और उसको अगर भरने के लिए 18 घंटे लगते हैं, और समझने के लिए भी आसान है, तो 18 यूनिट को 18 घंटे में भरने के लिए हर घंटे एक यूनिट का पानी टंकी के अंदर जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए? हाँ सर।
मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि हर घंटे एक यूनिट का जो टंकी के अंदर पानी जाएगा वो कैसे जाएगा? सर जितने भी इनलेट पाइप है, मैंने कहा कितने? एक्स, वो हर एक पाइप तीन तीन यूनिट पानी अंदर छोड़ेंगे। तो जितने पाइप्स है हर एक पाइप अगर तीन तीन छोड़ेगा, अगर सात पाइप होता तो सात या इक्कीस छोड़ते, नौ पाइप होते तो नौ या सत्ताईस छोड़ते, एक्स पाइप है तो तीन तीन यूनिट करके उन्होंने टंकी के अंदर थ्री एक्स पानी छोड़ा होगा इंसर्टेड। लेकिन जितने एक्स प्लस टू पाइप्स है वो हर घंटे दो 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 करके कितने निकालते? सर अगर चार पाइप होते तो चार दूनी आठ निकालते, पांच पाइप होते तो पांच दूनी दस निकालते। एक्स प्लस टू पाइप है तो x plus two into two निकालेंगे। और जितना इनलेट ने मेहनत से भरा था और आउटलेट ने निकाल दिया एक घंटे में, वो इफेक्टिव कितना है? मैंने कहा कितना? सर हर घंटे तो एक ही का जाना चाहिए, खत्म, एक्स का वैल्यू तुरंत लाओ। सर कैसे? सर ये थ्री एक्स हो गया, ये टू एक्स जब माइनस खुलेगा तो माइनस टू एक्स, ये टू टू फोर जब माइनस तो ये हो जाएगा आपके पास वन, तो three x minus two x, x is equal to कितना हो गया आपके पास? एक्स हो गया हमारे पास फाइव। और अगर एक्स हमारे पास फाइव हो गया तो उसने कहा क्या? Then find the outlet pipes there. तो आउटलेट पाइप्स कितने होंगे? X plus two, x five ना, या मैंने कुछ गलती किया है? सब सही है ना? एक क्यों हुआ? अरे एक इसलिए हुआ, ठीक है, आपको एक में दिलचस्पी नहीं है दोस्त, ठीक है। सबसे पहले एक्स पांच तक इस तरीके से पहुंच गए, एक तरीका, एक तरीके से पहुंच गए। सर मुझे ना एक पसंद नहीं है, मैंने कहा चलो मैं हूं आपके साथ, मैं आप लोगों को बहुत प्यार करता हूं। सर मैंने कहा एक इनलेट पाइप, हाँ हाँ, एक घंटे में तीन यूनिट पानी अंदर डाल सकता है। पहला स्टेप क्लियर। सर वैसे अगर मेरे पास एक्स इनलेट पाइप होंगे तो वो एक घंटे में x into three, three x unit का पानी अंदर डाल देंगे। मैंने कहा क्लियर। ऐसे ही एक्स इनलेट पाइप अगर एक नहीं पूरे पूरे अठारह घंटे तक चलेंगे तो वो कितना पानी डालेंगे? मैंने कहा three x into eighteen unit का पानी डालेंगे। क्या ये step each and every individual जो ये सेशन देख रहा है उसका भाई आंसर आ चुका है, बस आप ही लोगों के लिए मैं और एक बार बता रहा हूं एक नए तरीके से। सर आप थोड़ा ज्यादा बोर कर रहे हो, मैं समझ गया। मैंने कहा क्या सर, एक आउटलेट पाइप दो निकाल, अबे यार हाँ सही है, एक आउटलेट पाइप दो निकालता, मैंने कहा x plus two outlet pipe x plus two into दो निकालते, मैंने कहा सर ये तो एक घंटे में ना, क्योंकि ये तो पर आवर एक ही पाइप का है और ऐसे जितने पाइप है वो एक घंटे में, ऐसे अगर उनसे मैं अठारह घंटे तक निकालता तो कितना निकालते?
अठारह घंटे में डाल कितना पाएंगे? Three x into eighteen. अठारह घंटे में निकाल कितना पाएंगे? X plus two into two into eighteen, x plus two into two into eighteen. Sir जितना आया उससे जितना गया वो सब होके अठारह घंटे में टंकी में क्या होगा पता है? मैंने कहा क्या? पूरा फिल हो जाएगा एटीन यूनिट्स का। मतलब ये आंसर कितना आता? एटीन। आपने कुछ देखा? अठारह, अठारह और अठारह अगर आप काट दोगे तो आपके रफशीट में जो इक्वेशन है वो आ गया होगा। बोलो हाँ या ना, जल्दी से लेट ना करो। आपके रफशीट में जो इक्वेशन आ गया होगा वो है। तो यहां पे हमने क्या किया, पूरे अठारह घंटे में पूरे अठारह यूनिट का काम करवाया। लेकिन मैंने आपसे क्या कहा था कि अगर सच में अठारह यूनिट होने के लिए अठारह घंटे लग रहे तो हर घंटे एक यूनिट का पानी, तो हम घंटे के वाइज गए थे, हम सिर्फ घंटे के वाइज गए थे कि तो एक घंटे में तीन तो एक्स पाइप थ्री एक्स, एक घंटे में दो तो एक्स प्लस टू पाइप इतना, तो एक घंटे में इतना आया इतना गया और एक घंटे में एक रहा। क्लियर? खत्म। मैं हूं आपके साथ, मैं साथ नहीं छोड़ूंगा। मैथ्स एक ऐसा चीज है, बहुत प्यारा चीज है। मैं आपसे एक बार अपने पेन्स को दस पाइप्स है थ्री एक्स करोगे, एक बार ट्राई करो, मैं हूं। विशाल वैष्णव भाई आए क्या? कहाँ है, मुझे दिख नहीं रहे। जी सर जी, अरे विशाल जी को ब्लू करो। ठीक है, चलो स्टार्ट करें। कितना हुआ है आंसर? स्टार्ट करो। ये ब्लू क्या है? ये ब्लू वाले जो हैं, इन्होंने मुझे प्रॉमिस किया हुआ है कि सिलेक्शन के बाद हर महीने अपने सैलरी का सात दशमलव नौ दो प्रतिशत देंगे। ठीक है, समझे? आधे बच्चे भी लाइक भाई मेरा ब्लू ले, हटास, साला खुद वो खुद बोल देता है ब्लू करके। एक विशाल भाई भी लाइक साला क्या लॉस कर दिया, मैं अच्छा खासा बैठा हुआ था, आ गया ब्लू कर दिया, सेवन पॉइंट टू नाइन टू हड़प लेगा। वैसे तो टैक्स वैक्स देना पड़ेगा, ये एक अलग टैक्स लगा रहा है साला, भाई क्या पढ़ा दिया। तो ये सब मुझे पता है सर, ये सब One Video One Chapter में है, वो भी तो मैंने ही दिया है।
वो भी तो मैंने ही दिया है, लूँगा। ये बिल छपाना तो पैसा देना होगा, नहीं तो मैं इसको दूँगा। तू इसको मारेगा, तू मार, मुझे देखना है क्या मार के दिखा, मार के दिखा, मार के दिखा, मार के दिखा। चलो सीडी टैक्स 10% स्टार्ट करें। There is a water tank with a capacity of 300x liters and 10 pipes are attached to it. X number of pipes empty the tank and the other are, other are fill the tank, other fill the tank होगा या फिर other are filling. R अगर लगा तो यहाँ पे प्रेजेंट कंटिन्यूअस में ये फिलिंग चलता, R हटा दोगे अदर फिल द टैंक होगा। Each pipe can fill or empty the tank at the rate of 10 liters per minute. जो इनलेट भी है वो या तो 10 लीटर प्रति मिनट डाल रहा होगा, जो आउटलेट है वो 10 लीटर प्रति मिनट निकाल रहा होगा। When all pipes are open, जब सारे पाइप्स ओपन हो गए, a half filled tank gets completely filled in 30 minutes. एक आधा फिल्ड टैंक कंप्लीटली फिल्ड हो जाएगा 30 मिनट्स। कौन सा कॉन्सेप्ट आपको अच्छा लग रहा है, पर आवर या फिर जो पर मिनट है? एक बार बताओ। पर मिनट वाला कॉन्सेप्ट? सर क्या पर मिनट वाला कॉन्सेप्ट? दोस्त तुम्हारा टोटल कैपेसिटी मैंने सुना था 300x लीटर्स का है। हाँ सर, 300x में से अगर आधा तुम्हारा फिल्ड है तो बाकी का आधा यानी कि 150x फिल करना है। हाँ सर, मैं कुछ और यहाँ पे कहना चाहता हूँ सर, कहो क्या इसी 150x के आधे को फिल करने के लिए 30 मिनट का समय लगेगा? हाँ, तो मतलब क्या एक मिनट में 5x यूनिट का पानी अंदर जा रहा है, लीटर का पानी अंदर जा रहा है? यस। एक मिनट में जो 5x लीटर का पानी जाएगा वो कैसे जाएगा? सर हमारे पास टोटल 10 पाइप थे, मैंने कहा, उसमें से आपका x नंबर ऑफ पाइप्स जो है वो आपके एम्प्टी करते हैं यानी कि आउटलेट, और बाकी हमारे इनलेट हैं। सर मैं यहाँ पे छेड़, आप में से कितने लोगों को पता है कि हम इसमें कोई आंकड़ा छेड़खानी नहीं कर सकते? उसने जो x दिया है हमें वही x लेना पड़ेगा। सर ऐसा क्यों? क्योंकि उसका कैपेसिटी का 300x जो 5x है ना उसको हमें इस्तेमाल करना है, तो नो छेड़खानी। अगर उसने बोल दिया है कि आउटलेट पाइप x है तो हम अपना इनलेट पाइप को आँख बंद करके दिल पे पत्थर रख के कितना करेंगे? अरे बता भाई, 10 माइनस एक्स। क्या ये चीज क्लियर है? सर जितने मेरे इनलेट पाइप हैं 10 माइनस एक्स, मैंने सुना है कि जितने भी इनलेट पाइप है वो 10 लीटर प्रति मिनट टंकी के अंदर छोड़ते हैं। मैंने कहा तो जितने पाइप्स हैं वो हर पाइप अगर 10 लीटर छोड़ेगा तो इतना पानी टंकी के अंदर एक मिनट में जा रहा होगा। मैंने कहा हाँ। सर जितने आउटलेट पाइप है वो हर आउटलेट पाइप 10-10 लीटर प्रति मिनट निकाल रहा होगा तो एक मिनट में इतना पानी निकल रहा होगा। मैंने कहा हाँ। इतना गया अंदर, इतना गया बाहर, ओवरऑल इतना आपका एक मिनट में टंकी के अंदर रह रहा है, और वो कितना है? 5x। सर मैंने कुछ देखा, बीस, पच्चीस, सौ, चार। अगर x चार है तो find the tank capacity in litres. Sir x चार है ना, कैपेसिटी तो 300 x है, तो 300 इंटू चार कितना हो जाएगा? 1200। मजेदार क्वेश्चन था, जल्दी से बताओ मजेदार सवाल था कि नहीं? भाई लेवल देख रहे हो क्वेश्चंस हम किस लेवल पे खेल रहे हैं, आप समझ पा रहे हो? भाई इनको अगर आप समझ लिए तो मतलब पेपर में जो सवाल आएगा वो तो यूँ यूँ आप करोगे, यूँ ऐसे। तो भाई मैं पूरा का पूरा आपके लिए दिल खोल के दे रहा हूँ। एक और क्वेश्चन अभी से we will be solving certain most frequently asked question. Not only this, अभी से जो भी आएँगे मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस होंगे। हाँ सर, और बताओ क्या हालचाल है? मैं सब कुछ छोड़ के चला जाऊँगा किसी दिन, मरूँगा नहीं बे, <laughs> जिंदा रहूँगा। मतलब आप लोग तो प्यार नहीं करते, पहले आप लोग प्यार करते थे तो यही सोच के मैं किसी से प्यार नहीं करता था, अब आप लोग प्यार नहीं कर रहे हो और वक्त जा चुका है कि मैं किसी को प्यार करूँ। बड़ा बहुत बहुत क्रिटिकल टाइम से गुजर रहा हूँ मैं, बहुत ही ज्यादा। क्या ही कर सकता हूँ मैं, ठीक है। अच्छा लगेगा क्या जिन जिन को मना किया उनके पास फिर से जाओगे, कैसे हो, सुना है <laughs> ब्याह हो गया। <laughs> भाई हो क्या गया मुझे भाई, वो ये अलग था। चलो ओहो, स्टार्ट करें, ठीक है सर स्टार्ट करो। Two pipes can separately fill a tank in 20 hours and 24 hours respectively. मैंने कहा सर एक पाइप ए है 20 आवर्स में फिल कर सकता है, एक पाइप बी है जो 24 आवर्स में फिल कर सकता है। मैंने कहा sir both the pipes are open to fill the tank, but when the tank is 55% full, a leak develops in the tank through which 2/11 of the water supplied by both the pipes leak out. What is the total time taken to fill the tank? Question समझे? हाँ, ये प्री, ये प्री क्वेश्चन है। एक बार कंफर्म करो जल्दी से चैट बॉक्स पे, जल्दी से जो पूछ रहे हैं उनके सवाल का उत्तर दो। क्या ये प्री क्वेश्चन है? बिल्कुल शत प्रतिशत प्री क्वेश्चन है, शत प्रतिशत प्री क्वेश्चन है, ठीक है, बिल्कुल भी और किसी लेवल का नहीं, ठीक है। जब 55% आपका टैंक फुल हो गया तो इसमें एक छेद हो गया जिसमें से 2/11 पानी जितना सप्लाई किया जाता था वो निकल के चला जा रहा है, तो टोटल समय कितना लगेगा? सॉल्यूशन के बाद आप भी बोलोगे मैं क्यों पूछ रहा था। भाई तूने एलसीएम लिया नहीं सर, तो क्यों लेना भाई?
एफिशिएंसी निकाला? नहीं सर। तो क्यों सर? हाँ, क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूं कि मुझे पहले इस टैंक का 55%, 120 का 55% कितना होता है सर? 120 का 55% नौ बट ग्यारह बटा बीस, छह, छह ग्यारह, सिक्सटी सिक्स यूनिट होता है। सर ये 66 यूनिट तक तो कोई छेद वेद नहीं हुआ था। मैंने कहा नहीं। तो इन दोनों ने अपने 6 प्लस 5 11 यूनिट के एफिशिएंसी से इसको भरने के लिए 6 घंटा लिया होगा। मैंने कहा बात सत्य सर, लेकिन इसके बाद क्या हुआ? मैंने कहा इसके बाद और फिल कितना करना है सर? बाकी का 45%। मैंने कहा मजाक मत करो, 120 से 66 गया तो सर 54। मैंने कहा क्या ये अब 6 5 11 यूनिट के एफिशिएंसी से भरा जा सकता है? सर नहीं सर। मैंने कहा क्यों? सर इन्होंने तो 11 डाला होगा मेहनत से, बट एक लीकेज होने के कारण जितना पानी इन दोनों से अंदर जा रहा था उसका टू बाई इलेवन यानी कि 2 यूनिट का पानी उस छेद के रास्ते निकल जा रहा है। सर 11 इन्होंने डाला होगा, 2 6 के रास्ते, छेद के रास्ते से निकल गया होगा, 11 से 2 गया तो अभी से हर घंटे 9 9 9 9 9 9 9 9 यूनिट होके ये 54 आपका भरा होगा। मैंने कहा सर अगर ये 54 आपका भरा होगा तो ये आपके पास कितना हो जाएगा? सर 6 घंटे के साथ 6 6 12 घंटे इस सवाल का सटीक उत्तर है। अब बताओ क्या ये प्री का सवाल है? जल्दी से बताओ, बताओ क्या ये इसमें इक्वेशन मैंने कहां बनाया है? बिना इक्वेशन कोई बोल रहा है, मैंने इक्वेशन बनाया ही कहां? तो 6 प्लस 6 12 घंटा इतना ही तो आपको करना था और कुछ भी नहीं करना था आपको। आगे बढ़े, ठीक है सर आगे बढ़ो। दो पाइप है ये सेम, अरे किसी ने कहा भी है कचरा वाला सवाल यही है, ये, ये आएगा और फिर अभी क्या आएगा उसके बाद वाला, उसके बाद वाला आएगा आपका कि चला गया होगा, मतलब दोनों को चालू करके चला गया होगा और फिर जब आके देखा होगा तो छेद हो गया होगा। अरे हाँ या ना, यही तो है सिस्टम। इसका बाद वाला सवाल कौन सा आएगा कि लगा के ऑन करके चला गया होगा, आके जब देखेगा वही ऐसे खड़ा होगा कि भाई ये तो छेद हो गया है, जिसके चलते उसको फिर छेद को भरना होगा, फिर जाके टंकी भरेगा। यही तो है चैप्टर का कंप्लीशन, टॉपिक कवरेज। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है देखो, दो पाइप्स हैं जो कि फिल कर सकते हैं टैंक को 24 मिनट और 20 मिनट में रेस्पेक्टिवली। मैंने कहा सर 24 मिनट है, सर 20 मिनट है। मैंने कहा सर उसने कहा कि due to some wastage in pipes, pipe में कुछ वेस्टेज होने के कारण 3/5 वाटर और आपका 5/6 वाटर ही फ्लो कर पाते हैं इन पाइप्स के द्वारा। लेकिन जब ये पाइप्स क्लियर कर दिए गए तो टैंक जो है वो 10 मिनट में फिल हो गया। तो बताओ कि कितने लंबे समय तक इस पाइप में वेस्टेज था? सर आप ना कंफ्यूज कर रहे हो। मैंने कहा क्यों? एलसीएम लेके एफिशिएंसी निकालते तो बहुत क्लियर होता। मैंने कहा तुम गए नहीं, मैं तो पढ़ रहा था क्वेश्चन। सर बताओ। मैंने कहा 120, हाँ सर 120, सर एफिशिएंसी इसका 5 और इसका एफिशिएंसी 6। मैंने कहा सर सुनो, मैंने कहा आपका वेस्टेज इस पाइप में होने के कारण कितना पानी इसमें फ्लो कर पा रहा है? पहले पाइप से थ्री फिफ्थ यानी कि पांच के जगह मात्र तीन ही यूनिट का पानी जा रहा होगा, और दूसरे पाइप से फाइव सिक्स्थ यानी कि छह के जगह पांच यूनिट का पानी ही इस टंकी के अंदर जा रहा होगा। मतलब हर घंटे तीन प्लस पांच आठ यूनिट के हिसाब से इन लोगों ने वेस्टेज के साथ टंकी भरा होगा। लेकिन जब पता चला कि वेस्टेज है तो वेस्टेज को साफ कर दिया गया। जब वेस्टेज को साफ कर दिया गया तो आपका दस मिनट में टैंक फिल हो गया। तो कितने समय तक वेस्टेज है? सर जब वेस्टेज साफ कर दिया गया होगा, मैंने कहा हाँ, तो इसने अपने पूर्ण एफिशिएंसी के साथ और इसने अपने पूर्ण एफिशिएंसी के साथ छह पांच ग्यारह यूनिट के हिसाब से पानी भरना चालू किया होगा। मैंने कहा ग्यारह यूनिट के हिसाब से भरने के बावजूद भी उनको अगर दस मिनट लग रहे हैं तो मतलब एक सौ दस यूनिट का पानी खाली होगा, इसीलिए भरना पड़ा होगा। मैंने कहा सर एक सौ बीस में से अभी अगर एक सौ दस भरा जा रहा है क्लीनिंग के बाद, तो बिफोर क्लीनिंग बाकी, बाकी मतलब दस यूनिट भरा गया होगा। मैंने कहा सर इसी दस यूनिट को जो बिफोर क्लीनिंग भरा होगा ना, हर मिनट आठ यूनिट के एफिशिएंसी से भरा गया होगा, तो कितना समय लगा होगा? मैंने कहा दस बटा आठ यानी कि पांच बटा चार। क्वेश्चन है मिनट्स बेस्ड तो मिनट्स, लेकिन क्वेश्चन अगर ऐसा आपको खेलना चाहता है तो आप भी खेलो। सर कैसे? वन होल वन बाई फोर दिखा, वन मतलब वन मिनट और एक बटा चार मिनट मतलब पंद्रह सेकंड, तो इसी के साथ एक मिनट पंद्रह सेकंड ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सटीक उत्तर है। क्लियर? बड़े आराम से आप इस चीज को कर सकते हो। मैं और एक बार बता दे रहा हूं, time, time, capacity, original efficiency, wastage efficiency, wastage efficiency से भर रहे थे लेकिन फिर वेस्टेज साफ कर दिया गया। साफ करने के बाद अपने ओरिजिनल पांच छह ग्यारह यूनिट के एफिशिएंसी से दस मिनट अगर उनको लगेगा तो इसी दौरान इन्होंने एक सौ दस भरा होगा। एक सौ बीस में से एक सौ दस अभी क्लीनिंग के बाद भरा जा रहा है, तो उससे पहले ही दस यूनिट का पानी वेस्टेज के साथ ही भर दिया गया होगा। इसी दस यूनिट को जब वेस्टेज होगा तो इन्होंने पांच प्लस तीन आठ यूनिट प्रति मिनट के हिसाब से कितना समय लिया होगा? टेन बाई एट यानी कि फाइव बाई फोर यानी कि one whole one by four, one minute fifteen seconds. जल्दी से कचरा सेट का पाइप था, हाँ। हम्म, लाजवाब कंटेंट। अरे अभी तो और बाकी है क्लास, और दस मिनट हार्डली चलेगा, हार्डली और दस मिनट चलेगा। तब तक जितना हो सके सेशन को कम से कम हजार लाइक का तो हमारा कोटा रहता है। आज आप जितना तक पहुंचा दो, इसीलिए अच्छा नहीं लगा। दिन ब दिन ये चीजें बढ़ने चाहिए, बट आप हो कि दिन ब दिन इन चीजों को कम कर रहे हो, इसीलिए अच्छा नहीं लगा।
ठीक है। और मेरा आदत नहीं है खराब कंटेंट लाना, तो या तो मैं लाऊँगा अच्छा, नहीं तो बिल्कुल ही नहीं लाऊँगा। परमुटेशन, कॉम्बिनेशन, प्रोबेबिलिटी, मेंसुरेशन सब प्लस में है, पढ़ सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं, ठीक है। अगर आपको लग रहा है भाव खा रहा हूँ तो जो आपको सोचना है सोच सकते हो, क्योंकि आपका जैसे मुझसे एक्सपेक्टेशन है, मेरा भी तो आपसे एक्सपेक्टेशन है ना, समझ रहे हो ना। मोहब्बत टू साइडेड होती है, ठीक है, वो जो देखे हो ना उसी टाइप का। चलो <clears throat> जानते हो कुछ ही दिन क्या ही और कह सकता हूं, छोड़ दो यार, इग्नोर इग्नोर। तीन पाइप है एक्स वाई जेड जो कि अटैच होते हैं एक सिस्टम में। मैंने कहा हाँ सिस्टम में। सर आपका जो एक्स है वो फिल हो सक, हो जा रहा है ट्वेंटी मिनट्स में, कर दे रहा है ट्वेंटी मिनट्स में। सर जो आपका वाई है वो फिल हो रहा है थर्टी मिनट्स, कर रहा है थर्टी मिनट्स में। मैंने कहा सर उसने कहा कि एक जेड एक वेस्ट पाइप है, After opening both the pipes X and Y, Ram leaves the cistern to fill and returns when the cistern is supposed to be filled. मतलब जिस टाइम पे एक्चुअली फिल होके रहना चाहिए था वो उसी टाइम पे राम आके पहुँचा। बट भाई राम शी कैसे हो गया? <laughs> चलो भाई आजकल तो बहुत ये सब चीजों पे डिबेट चलता है, आपने देखा होगा। भाई मेरा करियर बर्बाद मत करो, ही लिखो। But he found that waste pipe Z had been left open. She closes it and now the cistern takes 10 minutes more to fill. In how much time the pipe Z can empty the full cistern? Almost previous question की तरह है, almost previous question की तरह है। सर कैसे? मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि जो Z वेस्ट पाइप है उसके बारे में आपको ज्यादा कुछ आइडिया नहीं है, लेकिन इतना पता है कि जब आपने इन दोनों को चालू किया तो जिस टाइम पे एक्चुअली टंकी फिल होना चाहिए था आप उसी टाइम पे ही प्रॉपरली आए हो। एक्चुअली जो टाइम लगना चाहिए आप मुझे बता सकते हो कितना है? सर 60, और ये आपका एफिशिएंसी 3 और ये आपका एफिशिएंसी 2, तो 60 बाई 5 यूनिट्स के एफिशिएंसी के हिसाब से सर 12 मिनट के बाद मुझे आना है। क्या ये चीज क्लियर है कि नियम अनुसार अगर कोई लीकेज नहीं होता तो ये दोनों मिलके 12 मिनट में इस टंकी को भर देते और मैं 12 मिनट के बाद आके पहुँच रहा हूँ। जब मैं 12 मिनट के बाद आके पहुँचा तो मैंने देखा कि गलती से वेस्ट पाइप जेड भी ओपन रह गया है, जिसके चलते कुछ पानी उसमें से निकल गया होगा, तो मैंने उसको तुरंत बंद कर दिया कि भाई बंद हो जा। अब वो बोल रहा है कि जो सिस्टम है वो 10 मिनट और ले रहा है फिल होने के लिए। सुन मेरे भाई, अभी से अगर हम इन दोनों पाइप्स, क्योंकि अब तो और इसको क्लोज कर दिया गया, अगर हम इन दोनों को अपने 5 यूनिट के हिसाब से 10 मिनट चलने दें तो ये कितना भर सकते हैं? सर ये 50 यूनिट भर सकते हैं। मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूँ कि अभी फिर भी 50 यूनिट की रिक्वायरमेंट हो रही है टंकी को भरने के लिए, मतलब इससे पहले ऑलरेडी कितना यूनिट्स भर रखा गया था। ए, वैसे समझोगे, वैसे समझने से आपको फायदा नहीं होगा, फिर भी समझ जाओ।
नहीं, ऐसा नहीं समझाऊँगा मैं इसको लॉजिकली, क्योंकि आप तो पेपर देने जाओगे ना, आप पेपर में इतना गोल गोल थोड़ी ना घूमोगे। मैं आपसे जो पूछ रहा हूँ बड़े ठंडे दिमाग से आंसर करना है। अगर लीकेज वीकेज का कोई सीन नहीं रहता तो क्या ये 50 बाकी रहता? नहीं, परफेक्टली 12 मिनट में फिल हो जाता। बट जस्ट बिकॉज लीकेज है इस वजह से आपका ये 50 जो है वो भरा नहीं है। मतलब लीकेज का ही काम है, ये 50 यूनिट उसने ही निकाला है। और जानते हो लीकेज को इस 50 यूनिट को निकालने के लिए कितने समय लगे? सर कितने समय? पिछले जितने समय तक आपने पाइप्स को खोल रखा है लीकेज भी तो उसी समय तक खुला रहा है। मतलब लीकेज 50 यूनिट को खाली करने के लिए कितना समय ले रहा है? सर 12 मिनट का समय ले रहा है। मैंने कहा बहुत सही। अगर 50 यूनिट को खाली करने के लिए 12 मिनट का समय ले रहा है तो अगर in how much time Z मतलब जो लीकेज है उसको अगर मैं एम्प्टी करने दूँ फुल सिस्टम, फुल सिस्टम मतलब 60 यूनिट अगर मैं उसको खाली करने दूँ तो वो कितने समय में खाली कर देगा? सर एक यूनिट खाली करने के लिए 12/50 और 60 यूनिट खाली करने के लिए इंटू का 60, तो ये गया ऐसा 72/5 अगर आप करोगे तो ये 14.4 मिनट्स हुआ, ऑप्शन नंबर सी। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को एक रिपीट की रिक्वायरमेंट होगी, तो मैं एक बार आपको रिपीट कर दे रहा हूँ, ठंडे दिमाग से सुनिएगा। इन दोनों का समय दिया गया था, एफिशिएंसी निकाला, इन दोनों का एफिशिएंसी आपने निकाला। नियम अनुसार उसने कहा कि मुझे तो पता है कि मैंने इन्हीं दोनों पाइप्स को चलाया है, तो मुझे पता है ये दोनों पाइप्स कितने समय में भर देते हैं। सर 5 यूनिट के कॉम्बाइंड एफिशिएंसी में 60 को भरने के लिए साठ बटा पांच बारह मिनट लगा होगा, तो मैंने 12 मिनट तक इनको चालू कर दिया और मैं 12 मिनट के बाद आया। मेरे हिसाब से तो टंकी भर जाना चाहिए, बट गलती से जेड पाइप जो आउटलेट है वो खुला रह गया था, तो मैंने तुरंत उसको बंद किया और बंद करने के बाद अभी फिर मुझे इन दोनों को अपने 5 यूनिट के हिसाब से 10 मिनट फिर चलाना पड़ा, तब जाके मेरा टंकी भरा। मतलब शॉर्टेज कितना था? 50 यूनिट शॉर्टेज था, इसीलिए मुझे 10 मिनट चलाने पड़े। अगर कोई लीकेज नहीं होता तो 50 का शॉर्टेज भी नहीं होता, मतलब this 50 shortage is created just because of the leakage. और यही 50 यूनिट का शॉर्टेज क्रिएट करने के लिए लीकेज को कितने समय लग गए होंगे? सर पिछले 12 मिनट तक इन दोनों के साथ चोरी छुपे जेड भी चला हुआ था लीकेज। मतलब 50 यूनिट खाली करने के लिए उसको 12 मिनट अगर समय लगता है तो पूरा टैंक अगर मैं जेड यानी कि 60 यूनिट अगर उसको खाली करवाता तो यूनिटरी में कितना टाइम लगता? हाँ, क्या है सर जी? रीजनिंग वाले सर ने बताया था कि नेम से जेंडर नहीं लेना, नहीं तो ब्लड। अरे हाँ हाँ हाँ, वो तो है एक्चुअली में नेम के हिसाब से कभी नहीं लेना चाहिए। अरे वो तो लेकिन ब्लड रिलेशन है ना, हमारा यहाँ तो क्वांट है।
चलो सारे स्टेट जाए सर जी, जयपुर राजस्थान कब आओगे आप? अरे <laughs> जरूर बताएंगे, क्या ही और कर सकते हैं, ऐसे ही चल रहा है सब कुछ। ये उसी टाइप का क्वेश्चन है, प्लीज इसको एक बार हम लोग देखेंगे। एक बाथिंग टब है जो कि फिल किया जा सकता है एक कोल्ड पाइप के द्वारा 15 मिनट्स में। सर मैंने कोल्ड लिखा और कोल्ड पाइप इसको 15 मिनट्स में फिल कर सकता है। मैंने कहा हाँ। सर एक हॉट पाइप है जो उसको एक्स मिनट्स में फिल कर सकता है, एक हॉट पाइप है जो इसको एक्स मिनट्स में फिल कर सकता है। यहाँ पे एक खूबसूरत चीज सीखने वाला है, ध्यान से सुनिएगा। राहुल जो है वो ओपन कर रहा है बोथ द टैप और वो छोड़ के चला गया बाथरूम को और रिटर्न किया 6 मिनट के बाद। वो 6 मिनट के बाद रिटर्न किया है। उसने ये ऑब्जर्व किया कि आपका एक वेस्ट पाइप होने के कारण जो बॉटम है, है? अच्छा, एक वेस्ट पाइप जो है वो बॉटम में ओपन है और इसने इसको क्लोज कर दिया। अब ये जो है 5 मिनट लेगा फिल होने के लिए, मतलब अभी, मतलब मैंने आपके लीकेज को बंद कर दिया तो अब आपका 5 मिनट और लगेगा इस टैंक को भरने के लिए। Find the value of x, उस एक्स का वैल्यू बताओ। जो वेस्ट पाइप है वो अगर 7.2 मिनट्स लेता है एम्प्टी करने के लिए टैंक को, सर जो वेस्ट पाइप है वो 7.2 मिनट्स लेता है। <clears throat> मैंने कहा अगर सच में ये क्वेश्चन होता कि नियम अनुसार वो जितने समय में गया है, मतलब जितने टाइम में भरना चाहिए वो उतने टाइम में आया और वही अगर 6 है तो आगे और क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं। 15 के साथ किसका कॉम्बिनेशन 6 तक लीड करता है? 10। तो आंसर आ जाता 10। क्या आंसर वही आ रहा है? आंसर तो 10 ऑप्शन में ही नहीं है। चलो देख लेते हैं। तो यहां पे उसने कहा 6 मिनट के बाद आया, तो ऐसा जरूरी नहीं कि जिस टाइम पे ही फिल होना था वो उस टाइम पे आया। उसका मन क्या, वो 6 मिनट में आ गया। अब सर मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूं, मेरा मन कर रहा है एलसीएम लेने का। मैंने कहा तो कितना एलसीएम लूं? मैंने कहा देखो जबरदस्ती यहां पे इस एक्स के चलते एक एलसीएम ना लो। सर क्यों? क्योंकि आपके पास जितने डेटा है उससे आपको पर्याप्त चीजें मिल जाएंगे। सर मैं समझा नहीं, आप बस 15 और 7.2 का एलसीएम लो। ठीक है सर आप कह रहे हो तो मैं आप, क्योंकि एक नया अप्रोच, भाई कुछ तो नया सीख के जाओ, सेशन एंड होने आ रहा है, कुछ तो नया अप्रोच सीख के जाओ। 15 और 7.2 का एलसीएम कितना? 7.2 का 5 गुना 36, 36 और 15 भी जाना है, 90 में काम बन जाएगा क्या? 90 7.2 नहीं जा पाएगा, 180 में काम बन जाएगा। हाँ वैसे भी 90 36 के भाग में नहीं जा रहा, सॉरी। 180 में अगर है तो 180 बटे 15 इसका एफिशिएंसी 12 है, 180 बटे में 7.2 तो इसका एफिशिएंसी कितना है 25, क्योंकि 7.2 का 5 टाइम्स 36, 36 का 5 टाइम्स 180। इसका एफिशिएंसी मैं कितना लूंगा पता है सर? कितना लोगे? इसके एफिशिएंसी को मैं ले रहा हूं, मेरा मन कर रहा है जेड लेने का, मेरा मन कर रहा है, ठीक है सर, ये भर रहा है, ये भर रहा है और ये खाली कर रहा है। मैंने कहा जब मैंने इस वेस्टेज पाइप के साथ इन दोनों को छोड़ के गया 6 मिनट तक, तो इन्होंने कितना भरा होगा सर? 12 प्लस जेड और इसने निकाला होगा 25। सर यही 6 मिनट तक चला होगा प्रोसेस। मैंने कहा ठीक है सर। 6 मिनट के बाद मैं आया और मैंने सर इसको बंद कर दिया। मैंने कहा ठीक है। और सर अभी यही दो हॉट और कोल्ड पाइप आगे 5 मिनट चलेंगे तो ही मेरा पूरा का पूरा 180 का टंक भर जाएगा। मैंने कहा इन दोनों को जब मैं 12 प्लस जेड के एफिशिएंसी से 5 घंटे या फिर 5 मिनट जो है, 5 मिनट ना चलाऊं तो वो इतना भर सकते हैं जो उन्होंने ऑलरेडी पहले 6 मिनट में वेस्टेज के साथ भरा था, और जो अब भर रहे हैं वो टोटल मिलके कितना हो जाएगा 180। इसमें से क्या साफ जेड निकल आ जाएगा? हाँ सर। मैंने कहा कैसे निकालो भाई? हाँ हाँ क्या बोल रहे हो सर? 12 में से 25 गया तो माइनस आपके पास 13, माइनस तेरह छह माइनस अठहत्तर, प्लस ये हो जाएगा आपके पास सिक्स जेड, प्लस ये हो जाएगा बारह पंजे साठ, प्लस ये हो जाएगा फाइव जेड और ये हो जाएगा 180। माइनस एटीन उधर जाएगा तो प्लस एटीन वन नाइनटी एट, छह पांच ये हो जाएगा आपके पास ग्यारह जेड। ग्यारह जेड अगर वन नाइनटी एट है तो जेड का मान कितना हो जाएगा 1 और 8। जेड क्या है सर? जेड एफिशिएंसी है। मैंने कहा किस पाइप का? सर हॉट पाइप का। अगर वो 1 मिनट में 18 भर सकता है तो 180 भरने के लिए जो समय है वो कितना होगा? 180 बटे में 18 यानी कि 10। तो एक्स का मान अगर आप में से किसी का 10 आया होगा, हैट्स ऑफ कीप इट अप, गजब जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी भाई। 10 है ही नहीं, वही मैं बोल रहा था 10 अगर होता तो मैं तुरंत चला जाता। क्यों? क्योंकि अगर मैं नियम अनुसार 6 मिनट आता हूं 6 मिनट बाद तो 15 के साथ 10 का ही कॉम्बिनेशन 6 देता है, ये आपको रटा हुआ होना चाहिए। तो आंसर नन ऑफ दीज होगा यानी कि 10। ठीक है, चलो आज का आखिरी सवाल, जैसे कि आपको लगे कि सब कुछ भरा हुआ है, ठीक है, समय परफेक्ट 2.5 घंटा, आज तो मजा आ गया। सर कितना लाइक किए? बस 900 भी आज पहुंचा नहीं पाए 2.5 घंटे में, डिसअपॉइंटेड। चलो कोई नहीं, आप अपने, आप लोग जो लोग किए हो आप लोगों को नहीं बोल रहा हूं। एक एम्प्टिंग टैप है जो कि आपका कंप्लीटली, सब लोग अपने पेन्स को ड्रॉप कर देंगे, मैं खड़ा हो जाऊंगा नहीं तो यहीं पे, प्लीज ड्रॉप योर पेन्स। वो एम्प्टी कर सकते हैं एक सिलेंड्रिकल टैंक को 30 घंटे में, और उसको फिट किया गया 3/5 हाइट में फ्रॉम द बॉटम। मतलब if this is the tank, इसके बॉटम से 3/5 हाइट, ये टोटल अगर आपका 5 पार्ट का हाइट है तो नीचे से 3 पार्ट हाइट में आपका एक एम्प्टिंग पाइप लगाया गया। एम्प्टिंग पाइप का मतलब समझ रहे हो, ये यहां से पानी निकालेगा, आउटलेट, ठीक है। एक फिलिंग टैप है जो कि आपका फिल कर सकता है टैंक को 25 घंटे में, उसको फिट किया गया टॉप में, तो टॉप में कहीं पे यहां पे लगा दो, ये हमारा इधर करते हैं इस साइड, यहां पे हमने लगा दिया, ये हमारा इनलेट पाइप है, इधर से पानी अंदर जाएगा, इधर से पानी आउटलेट बाहर जाएगा, ठीक है।
उसने कहा कि अगर बोथ द टैप्स को हमने ओपन किया टुगेदर तो कितने समय में आपका टैंक कंप्लीटली फिल हो जाएगा। मैंने कहा सर वो सब छोड़ो। मैंने कहा तो आप पहले बताओ कि जो आपका इनलेट पाइप है वो कितने समय में टैंक को फिल कर सकता है। मैंने कहा कितने समय में? सर 25 घंटे में। और जो हमारा आउटलेट पाइप है वो कितने समय में? सर वो 30 घंटे में। क्या कर सकता है? खाली। सर आप पहले अपना एलसीएम लो, आप अपना चलो रास्ता वो आ जाएगा। मैंने कहा कितना? सर 150 यूनिट्स का लो, जिससे कि इसका एफिशिएंसी 6 यूनिट भरने का और इसका एफिशिएंसी 5 यूनिट निकालने का हो जाएगा। मैंने कहा ठीक है सर, अगर ये पूरा का पूरा 5 हाइट बियर करने वाला का पूरा कैपेसिटी अगर आप 150 यूनिट्स का कंसिडर कर रहे हो, तो जब 3/5 हाइट तक मैं वॉल्यूम पूछूं तो आप क्या कहोगे? मैंने कहा पूरे वॉल्यूम का 3/5 वॉल्यूम ये होगा। तो 150 वॉल्यूम का जो 3/5 वॉल्यूम है सर वो कितना होगा? मैंने कहा पचास, सॉरी तीस, तीस इंटू तीन नब्बे। सर इसके पास क्यों जा रहे हो? थोड़ा सुनोगे? ओके सर। और ये 90 है इस हाइट तक, तो उसके ऊपर कितना होगा सर? उसके ऊपर 150 का 2/5 यानी कि बाकी ये 60 होगा। सर इसको अलग-अलग पार्टीशन आपने क्यों किया? क्योंकि अगर आपको लग रहा है कि पूरा 150 यूनिट 6 5 एक यूनिट से 150 घंटे लगेंगे तो आप गलत सोच रहे हो। सर क्यों? क्योंकि जब तक पानी का लेवल इस हाइट तक ना उठे तब तक आउटलेट पाइप पानी का एक बूंद भी बाहर नहीं निकाल सकता। तो पहले इस हाइट तक, मतलब इतना वॉल्यूम आपके केवल इनलेट पाइप को ही पानी भरने का हक है। तो 3/5 हाइट तक जो 90 यूनिट का वॉल्यूम है, उस 90 यूनिट के वॉल्यूम को केवल इनलेट अपने 6 यूनिट के दक्षता से जब भरेगा तो उसको 15 घंटे तो यूँ ही लग गए होंगे। 90 यूनिट फिल होने के बाद इसके ऊपर वाला ये 60 यूनिट्स अब अपन जो फिल करेंगे उसमें आउटलेट पाइप भी केम इनटू एग्जिस्टेंस, मतलब अभी से ये पानी निकालना चालू करेगा। ये 6 अंदर डालेगा, वो 5 बाहर, 6 अंदर 5 बाहर, तो एक एक यूनिट का पानी हर घंटे जमा होता रहेगा। तो 60 यूनिट का पानी जमा होने के लिए कितना घंटा लगेगा? 60 घंटा। और ये जो एंटायर टैंक है 150 यूनिट का भरने के लिए जो एंटायर समय है वो कितना लगेगा? 15 घंटा यहां, 60 घंटा यहां, यानी कि 75 घंटा। अगर आप में से किसी ने कमेंट किया है option number B, hats off, keep it up, गजब, जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी। भाई इस Crash Course में मैंने सब कुछ आपको दिया है, सब कुछ, कोई कुछ भी नहीं बोल सकता कि सर आपने ये नहीं पढ़ाया या वो नहीं पढ़ाया। Crash Course में भी मैंने सब कुछ आपको पढ़ाया है, एक फुल लेंथ कोर्स की तरह, बेसिक से लेकर एडवांस तक सारे किस्म के सारे पैटर्न्स के नए किस्म के सवाल। तो आज हमने कोटा पूरा किया pipes and cisterns का, और आज मैं इस Crash Course को यहीं पे एंड कर रहा हूं। कुछ उम्मीदें थी मेरे आप लोगों से कि मैं परमुटेशन कॉम्बिनेशन पढ़ाऊं, प्रोबेबिलिटी पढ़ाऊं, मेंसुरेशन पढ़ाऊं, बट वो उम्मीदों पे आप ही लोगों ने पानी फेर दिया है। तो बाकी के कंपैरिजन में तो मैंने आपको बहुत कंटेंट दे रखा है, तो आप लोग मुझे कुछ बोल नहीं सकते, ठीक है। तो मेरे तरफ से आज Crash Course का खात्मा, और इस वीडियो को भी हम तुरंत प्राइवेट कर देंगे, ठीक है। तो अपने साइड से मैंने जो देना था आपको दे दिया। ये वीडियो तो मैं पक्का प्राइवेट करूंगा, ठीक है। चलो, तो बस यही कह के मैं आज के सेशन को एंड करता हूं। Thank you so much, आप लोग आए। मैं भी फ्राइडे वीकेंड्स, आपको पता है मैं वीकेंड्स में बिल्कुल भी क्लास वगैरह नहीं लेता भाई, अ, हम भी इंसान हैं, ठीक है। कल मैंने कितने क्लासेस रखे हैं आपके लिए पता है? सुन लो, मन तो कर रहा है कल का क्लास भी बंद कर दो। कल 12 बजे आप लोगों का डाउट क्लियरिंग क्लास है दोस्त, ठीक है। स्पेशल पे डाउट क्लियरिंग क्लास ले रहा था, आपको याद होगा। टेस्ट देने आएंगे 700 बच्चे, लेकिन डाउट क्लियरिंग क्लास में 100 बच्चे। तो मैंने कहा आपको शायद स्पेशल वालों को डाउट की जरूरत नहीं है शायद। तो ये जो प्लस वाला, ये जो 12 बजे का डाउट क्लियरिंग क्लास है, 2 घंटे का डाउट क्लियरिंग क्लास, आप इनका, आप इनका वैल्यू तभी समझोगे जब ये चीजें आपसे छीने जाएंगे। ये Crash Course जब बंद होगा या प्राइवेट होगा तब आपको इसका औकात पता चलेगा कि मैंने किस लेवल, मैं कॉन्फिडेंटली इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि मैंने इस पे बहुत मेहनत किया है, बहुत ज्यादा। जब बोलते हैं ना, आपको कब पता चलता है एक चीज का अहमियत, एक चीज का कीमत, जब वो आपसे दूर जाता है। तो मैं आपको एहसास दिला के रहूंगा, आप चिंता ना करो। तो 2 घंटे का कल आपका प्लस पे डाउट क्लियरिंग क्लास है। मैंने स्पेशल, एक बात बताओ, जितना स्पेशल पे डाउट, एक बार मैं सभी से पूछ लेना चाहता हूं, प्लीज रिक्वेस्ट है, जितने फ्री में डाउट क्लियरिंग क्लास और जितने क्वेश्चंस मैंने डाउट सॉल्विंग क्लास में लिए हैं, कोई दूसरा एजुकेटर का नाम यहां लिख दो जिसने आपका लिया है अनअकैडमी में, बताओ। नहीं, अब बात तो आ चुका है, बता दो, मैं अभी अभी बता दो। स्पेशल में फ्री क्लास में जितने डाउट क्लियरिंग सेशन मैंने कंडक्ट करवाए हैं, किसी ने किए हैं आपके लिए? किसी ने नहीं किए। मैं खुला कह सकता हूं, ओपन चैलेंज है, ओपन चैलेंज है, किसी ने इतने डाउट क्लियरिंग क्लासेस आपके लिए नहीं लिए, किसी ने नहीं। मैंने आपके लिए दिया था फ्री क्लास, लेकिन आपको लगा ये सब क्लासेस क्या है, ये हमें डाउट कहां है, तो मैंने उस क्लास को कन्वर्ट कर दिया प्लस पे। तो कल 2 घंटे का प्लस पे डाउट क्लियरिंग क्लास है, ठीक है। बट शाम के 4 बजे आप लोगों का कुछ लॉस ना हो तो मैं एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सेट लेके आ रहा हूं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सेट हम लोग लेके आ रहे हैं, ये होगा आप लोगों का स्पेशल पे, ठीक है। ये आने वाले आरआरबी के लिए होगा, IBPS clerk के लिए होगा, शाम के 4 बजे। शाम के 4 बजे क्लास होने के बाद 7 पीएम पे आप लोगों का निश्चय कोर्स होगा, mains level, Mains Level Arithmetic plus DI, ठीक है। चलो, वही तो पहले जैसे स्टूडेंट्स कहाँ गए, वही है सर, ये प्राइवेट कर देंगे तो बाकी लोगों को कैसे पता लगेगा कि कोर्स के, हाँ ठीक है, हाँ अजय भाई ने ये बहुत अच्छी बात कहा कि अगर हम इसी को प्राइवेट कर देंगे तो आइडिया कैसे लगेगा, वो बात सही है। तो इस क्लास को आज रहने देते हैं, एफर्ट में भी दिए हैं, आगे तो क्लास ही कंटिन्यू करेंगे नहीं, खत्म कहानी, ठीक है। चलो <clears throat> पहले क्या होता था ना, कुछ नहीं, ठीक है, प्राइवेट ये वाला नहीं करेंगे, चलो बस खत्म। तो एंड करता हूं सेशन को। कल का क्लास का शेड्यूल है, 12 बजे क्लास है, प्लस पे डाउट क्लियरिंग 4 बजे है, स्पेशल फ्री क्लास है, आपका मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन का सेट करवाऊंगा सारे किस्म के, अरिथमेटिक, स्पीड मैथ, डीआई सब होगा। और रात के शाम के 7 बजे आपका निश्चय का मेंस अरिथमेटिक और डीआई का क्लास, ठीक है। तो चलता हूं, love you all, tata bye bye, take care. अगर मन हो तो सेशन को लाइक कर दीजिएगा, अगर आपका मन हो तो एक कमेंट बॉक्स पे कमेंट ड्रॉप कर दीजिएगा। And thank you so much for your comments and time and work video, काफी अच्छा लगा, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आपके हैं, थैंक यू सो मच। मैंने सारे कमेंट्स को पढ़ा है, हार्ट रिएक्ट किया है, बहुत से कमेंट्स का रिप्लाई भी किया है, thank you so much for that. क्योंकि टाइम एंड वर्क मैंने बहुत दिल से पढ़ाया था और सोच रहा था कि pipes and cisterns उस लेवल का नहीं हो पाएगा, लेकिन as I promised every session is better than the previous one. तो आज pipes and cisterns में भी मैंने आपको पूरा का पूरा धागा खोल के दिया है। तो that's it, love you all, tata bye bye, take care, God bless you, have a nice day. अच्छे से खुशी से रहिए। I will be providing certain recorded videos in the coming few days on Career Definer YouTube channel, so stay connected, stay tuned. Thank you so much, love you all, tata bye bye, take care. And apart from this, if you have any queries related to your bank exam preparation, I would definitely help you all. Kindly let me know in the comment section. That's it. Thank you.